नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। geography optional की पूरी तैयारी करने के लिए स्टडी फॉर civil services लाया है आपके लिए बिल्कुल फ्री कोर्स। उसी कड़ी में हम लोग सबसे पहले करेंगे previous year questions. इसमें previous year क्वेश्चन करे जाएंगे upsc, स्टेट पीसीएस यानी कि यूपीपीएससी और bpsc के। तो पहले हम लोग previous year क्वेश्चन करेंगे पिछले पांच छह सालों के और पूरा ट्रेंड एनालाइज करेंगे कि कैसे कैसे syllabus को पढ़ना है यहाँ पे, और फिर पूरा कोर्स करेंगे। उसके लिए playlist बना दी गई है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक सारी दे दी गई है आपको। वीडियो पूरा देखिए, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिए और प्लस अपना फीडबैक कमेंट सजेशन जरूर दीजिए। ऑल द बेस्ट है, जय हिंद। स्टडी फॉर civil services में नए हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन की बेल जरूर दबा लीजिए। फ्री वाले टेलीग्राम को जरूर से जरूर ज्वाइन करना है और अपना स्कोर जरूर बताइएगा।
नमस्कार दोस्तों, मैं मुशीर खान स्वागत करता हूं आपका स्टडी फॉर civil services के mains डिस्कशन सीरीज़ में, जहां हम previous years paper upsc, uppsc और bpsc के geography के जो प्रीवियस ईयर्स में mains optional से रिलेटेड questions हैं, टॉपिक टू टॉपिक हम डिस्कस करते आ रहे हैं। उसी से रिलेटेड आज हमारा वीडियो, जहां पर हम डिस्कस करेंगे ह्यूमन थॉट से जुड़े जो भी प्रीवियस ईयर्स में questions पूछे गए हैं उनको। तो स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो, देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन। तो जो क्वेश्चन नंबर वन है, जहां पर हम एज यूजुअल मैप की प्रैक्टिस करते हैं, तो जो क्वेश्चन नंबर वन है वहाँ पर वो हमसे पूछा गया था upsc 2018 में, और जो कुछ प्लेसेस हैं जिनका हमें डिस्क्रिप्शन देना होता है फिजिकल, इकोनॉमिकल, कमर्शियल, इकोलॉजिकल या इन्वायरमेंटल पर्सपेक्टिव से। तो जो क्वेश्चन नंबर वन का फर्स्ट है श्योक रिवर। तो अगर हम श्योक रिवर की बात करें तो ये हमारा जो नॉर्दर्न लद्दाख रीजन है, यानी कि जो हमारा नॉर्दर्न लद्दाख रीजन है, जैसे ये हमारी इंडस रिवर, तो यहाँ पर हमें मिलती है श्योक रिवर। तो अगर मैं इसकी बात करूँ तो ये एक ट्रिब्यूटरी है, यानी कि सहायक नदी है इंडस रिवर की, और ये गिलगिट पाकिस्तान में जो रीजन है वहाँ से, जो बाल्टिस्तान रीजन है वहाँ से होते हुए ये सीधे इंटर करती है पाकिस्तान में। और फिर अगर हम इसको देखें तो ये एक तरीके से ये हमें इंडिया और पाकिस्तान के बॉर्डरिंग रीजन में मिलती है। नेक्स्ट अगर हम देखते हैं मॉलिनोंग, यानी कि यह एक विलेज है जो हमें मेघालय के खासी हिल्स में मिलता है। और अगर मैं इसकी लोकेशन की बात करूं और एग्जैक्ट, तो ये अराउंड हंड्रेड किलोमीटर के डिस्टेंस पे है मेघालय की जो कैपिटल है शिलोंग उसके। अब अगर हम देखें थर्ड, यानी कि श्रावस्ती। श्रावस्ती की अगर हम बात करें तो श्रावस्ती हमारी एक एंशियंट सिटी रही है। जब कभी भी हम बात करते हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन की, तो जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है वहाँ पर जो सिक्स इम्पॉर्टेंट सिटीज़ हैं उनमें एक श्रावस्ती भी है, और इसीलिए श्रावस्ती को बड़ा इंपॉर्टेंट माना गया है कल्चरल एस्पेक्ट से।
साथ ही अगर हम बात करें श्रावस्ती की तो ये हमारी रिलेटेड है गौतम बुद्धा के लाइफ से। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी श्रावस्ती के बारे में, जो कि हम अगर थर्टी वर्ड्स में देते हैं तो इट्स मोर देन इनफ। फिर अगर हम बात करते हैं तो फोर्थ, तो यहाँ पर ये जो लिखा है ये सर क्रीक है, सॉरी ये कुछ प्रिंटिंग मिस्टेक हुई है, सर क्रीक है ये। और सर क्रीक की अगर हम बात करें तो यह एक टाइडल क्रीक है, यानी कि ज्वारीय क्रीक। और क्रीक को अगर हम कहते हैं तो क्रीक एक सबसे छोटा भाग है, यानी कि कुछ एक, जैसे कि अगर हम एक वाटर बॉडीज़ की बात करें तो जैसे गल्फ है, गल्फ से बड़ी अगर हम बात करें तो बे है, बे से बड़ी अगर हम बात करें तो सीज़ हैं, उनसे बड़े बात करें तो ओशन। तो ये जो हमारी क्रीक्स होती हैं ये सबसे छोटी वाटर बॉडीज़ में नाम इनका आता है। और जो ये हमें सर क्रीक मिलेगी, ये सर क्रीक मिलेगी हमें गुजरात स्टेट में। और अगर हम देखें तो जो हमारा सर क्रीक है यही डिवीज़न करती है इंडिया और पाकिस्तान के जो रीजन है उसके बीच में। और अगर हम बात करते हैं फिफ्थ की, यानी कि अमरकंटक, तो जो अमरकंटक है ये हमारा मीटिंग पॉइंट है विंध्याचल का और साथ ही साथ सतपुड़ा रेंज का। यहीं से कुछ हमारी रिवर्स हैं जो ओरिजिनेट होती हैं, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट नाम एक रिवर का आएगा नर्मदा रिवर। फिर एक और रिवर है जो यहाँ से ओरिजिनेट होती है, उसका नाम है सोन रिवर। तो अगर हम बात करते हैं अमरकंटक की, तो अमरकंटक कुछ एक ऐसा प्लेट्यू रीजन जहाँ पर एक तरफ नर्मदा रिवर और एक तरफ सोन रिवर। तो ये कहा जाता है कि ये जो अमरकंटक रीजन है ये एक रेडियल ड्रेनेज का रीजन है। यानी कि अगर हम रेडियल ड्रेनेज की बात करें, यानी कि कोई एक पर्टिकुलर ऐसा रीजन या लैंड पार्ट हम कह सकते हैं जहाँ से चारों दिशाओं में हमें रिवर्स ओरिजिनेट होती हुई दिखती हैं। ऐसे ही रेडियल ड्रेनेज की अगर मैं बात करूं तो एक हमारे पास जो तिब्बत मानसरोवर लेक की अगर हम बात करते हैं तो वहीं पे हमें एक साइड में जो हमारी इंडस रिवर है वो दिखती है, सतलुज दिखती है, और अगर उसका डाउन साइड में हम आ जाएं उत्तराखंड रीजन में तो वहाँ से हमें गंगा ओरिजिनेट होते हुए दिखती है। तो ये जो कुछ ऐसे लैंड रीजन्स होते हैं जहाँ से चारों दिशाओं में हमें रिवर्स ओरिजिनेट होती हुई दिखती हैं, तो वो सारी की सारी जो लोकेशंस होती हैं उसको हम एक रेडियल ड्रेनेज का एग्जाम्पल मान प्लेसेस देखी हैं। इन प्लेसेस को अब हम लोकेट करते हैं अपने मैप पे। तो जो क्वेश्चन हमारे से पूछा गया है सबसे पहला, यानी कि जो हमसे लोकेशन की बात की गई है श्योक रिवर की, तो जो मैंने आपको लोकेशन दिखाई थी तो यहाँ से ये कुछ इंडस और इसके अबव रीजन में हमें मिलेगी श्योक रिवर। अगर हम बात करते हैं सेकंड की, यानी कि मॉलिन गोंग की, तो मॉलिन गोंग के लिए यहाँ पे अगर हम देखें तो ये मेघालय रीजन है और इस मेघालय रीजन में खासी हिल्स हैं और खासी हिल्स पे ही हमें मिलेगा मॉलिन गोंग। जो थर्ड हमारे से पूछा गया है तो वो श्रावस्ती, यानी कि श्रावस्ती कुछ इस पॉइंट पे लोकेशन मिलेगी हमें।
श्रावस्ती नेबरिंग डिस्ट्रिक्ट है बहराइच का, जो यूपी में मिलता है हमें। अगर हम बात करें फोर्थ की तो सर क्रीक है जो हमें गुजरात के कच्छ रीजन में मिलेगा और यहीं से इंडिया और पाकिस्तान का डिवीज़न हुआ है। और अगर हम बात करते हैं फिफ्थ की तो अमरकंटक हमें कुछ इस पॉइंट पे मिलेगा। तो यहाँ से वन साइड हमें नर्मदा मिलेगी, वन साइड की अगर हम बात करें तो सोन मिलेगी। तो ये हमारे कुछ जो प्लेसेस थी उनको हमने मैप पे लोकेट किया। और बार-बार मैंने अपने हर वीडियो में एक ही बात को फोकस किया है कि जो हमें mains पर्सपेक्टिव से जो ज्योग्राफिकल प्लेसेस पूछी जाती हैं वो कैसे पूछी जाती हैं। हमें जितना स्टेप, जैसे कि अगर हम देखें टीयर वन में, यानी कि जो हमारा पीटी एग्ज़ाम है, तो वहाँ पर जो प्लेसेस पूछी जाती हैं तो सिर्फ उनकी लोकेशन पूछी जाती है कि ये चीज़ कहाँ मिलेगी। लेकिन जब हम mains की तरफ जाते हैं तो वहाँ पर हमें उनकी लोकेशन, यानी कि क्वेश्चन में हमें एक मैप भी दिया होता है जो हमारी आंसर बुकलेट होती है, उसमें हमें उनको मार्क भी करना होगा और साथ ही साथ उनका हमें थर्टी वर्ड्स में डिस्क्रिप्शन भी देना होगा। तो जब कभी भी आप पीटी के लिए अगर preparation कर रहे हैं, तो अगर आप पीटी के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो उसका जो नेक्स्ट स्टेप होगा वो आपको उस लोकेशन के लिए कि आपको जो भी पॉइंट है उस पॉइंट का आपको कुछ डिस्क्रिप्शन भी पता होना चाहिए। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर वन। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि हमारा टॉपिक जो आज का है ह्यूमन geography से रिलेटेड, यानी कि जो ह्यूमन geography में जो भी questions थे उनसे रिलेटेड। तो question number two, discuss the factors responsible for counter urbanisation. प्रति नगरीकरण के लिए उत्तरदायी कारकों की विवेचना कीजिए। यह जो क्वेश्चन है ये हमसे पूछा गया यूपीएससी 2014 में। तो अगर ये बात की गई है जो क्वेश्चन में काउंटर अर्बनाइजेशन, और देखिए सबसे ज़्यादा मैंने अपने हर वीडियोस में जब कभी भी कोई क्वेश्चन आया है तो मैंने उसमें एक बात पे फोकस ज़रूर किया है, जो टर्मिनोलॉजीज़ हैं उनका आपको एग्जैक्ट मीनिंग पता होना चाहिए, तभी आप अपने आंसर को अच्छे से फ्रेम कर सकते हैं। अब जैसे कि अर्बनाइजेशन तो हमेशा सुना आप लोगों ने, तो काउंटर अर्बनाइजेशन क्या होगा? काउंटर की बात अगर हम करें तो काउंटर हमेशा जैसे आमना सामना, यानी कि एक चीज़ का किसी दूसरे से सामना। तो जो अर्बनाइजेशन की प्रोसेस है वहाँ पे तो ये कहा जाता है कि जो ह्यूमन पॉपुलेशन है उसका नगरीयकरण हो रहा है। अब काउंटर अर्बनाइजेशन में जो प्रोसेस होती है उसमें यह कि जो अर्बनाइजेशन में जो हमारी ह्यूमन पॉपुलेशन है वो मूव करना शुरू कर देगी। यानी कि मूव करने के लिए ये कि जो भी जैसे किसी एक अर्बन सिटी में रह रहा है तो वो जो पीपल्स हैं वो अपने वापस रूरल एरियाज़ की तरफ लौटने लगेंगे। तो यही चीज़ काउंटर अर्बनाइजेशन कहलाती है। तो यूपीएससी में इस टाइप के जो टर्मिनोलॉजी बेस्ड questions हैं उनका ट्रेंड सबसे ज़्यादा है। और अगर यूपीएससी में वो क्वेश्चन जैसे कि 2017 में पूछा गया, तो वो क्वेश्चन आपको मे बी पॉसिबल यूपी के किसी एग्ज़ाम में आपको 2018 में मिलेगा। तो 2018 में, 19 में, यानी कि जो यूपीएससी है वो अगर किसी नई टर्म को या किसी नए क्वेश्चन को लेके आता है तो रिपीट में हमें कहीं ना कहीं वो बिहार पीसीएस में या फिर यूपी पीसीएस में देखने को मिलता है। तो जो काउंटर अर्बनाइजेशन है उसके बारे में हमने बताया आपको कि एग्जैक्टली वो है क्या, यानी कि जो अर्बनाइजेशन की प्रोसेस है वो चेंज हो जाएगी, जो पब्लिक है, जो ह्यूमन पॉपुलेशन है वो वहाँ से मूव करना शुरू कर देगी। तो अब अगर हम बात करें इस काउंटर अर्बनाइजेशन की, तो हमसे जो क्वेश्चन किया गया है उसमें कहा गया है रिस्पॉन्सिबल फैक्टर्स और उत्तरदायी कारकों की विवेचना, यानी कि ऐसे कौन-कौन से फैक्टर्स होंगे कि जो, जो जनसंख्या किसी एक पर्टिकुलर अर्बन रीजन में रह रही है वो कैसे मूव कर सकती है किसी दूसरे रीजन में, यानी कि जो उनका रूरल बैकग्राउंड है उस तरफ वो पब्लिक जाना शुरू कर देगी। तो जो ये कंसेप्ट था ये सबसे पहले ब्रिटेन से स्टार्ट हुआ, जहाँ पर 1960s में ये देखा गया कि जो ह्यूमन पॉपुलेशन थी अर्बन एरियाज़ में रहती हुई वो अपने बैक टू कुछ ये कहा गया कि रूरल एरियाज़ में जाने लगी। तो इसके जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर थे, एक तो ये इंक्रीज्ड वेल्थ। जैसे जैसे ह्यूमन पॉपुलेशन के पास या फिर ह्यूमन बीइंग्स के पास पैसा आने लगा तो अब उन्हें ये लगने लगा कि जो अर्बन लाइफ है कुछ अच्छी नहीं है। तो जब उनके पास वेल्थ ज़्यादा हो गई तो उनको ये लगा कि अब हम किसी एक पीसफुल रीजन में जाके रहते हैं। तो पीसफुल रीजन में जब वो जाके रहना शुरू करेंगे तो डेफिनेटली वहाँ से वो अपने सारे बिजनेसेस को ऑपरेट कर पाएंगे और वहीं से वो अपने सारे बिजनेसेस को देखते रहेंगे और उनको कुछ अर्बनाइज जो अर्बन एरियाज़ की प्रॉब्लम्स हैं वो भी फेस नहीं करना पड़ेंगी, जैसे पॉल्यूशन है, जैसे रोज़ की भीड़ भाड़ है। तो इन सारी समस्याओं से वो वहाँ से निकल आएंगे जब उनको ये सारी समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। तो अगर उनके पास धन संपदा ज़्यादा हो गई तो वो भी वो क्या करेंगे, अपने कुछ जो रूरल एरियाज़ हैं उनकी तरफ वापस आ जाएंगे। अगर हम बात करें इसके सेकंड फैक्टर की, तो डी इंडस्ट्रियलाइजेशन। अब जैसे डी इंडस्ट्रियलाइजेशन में जैसे पहले क्या हुआ, इंडस्ट्रीज़ को सेटअप किया गया, अब इंडस्ट्रीज़ खूब हाई लेवल पे अर्न करने लगी। अब धीरे-धीरे उसमें एक स्टैग्नेशन यानी कि एक स्थापन आ गया, यानी कि अब इंडस्ट्रियलाइजेशन आगे नहीं बढ़ रहा है। तो अब बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो रूरल बैकग्राउंड के होंगे, जिनके पास एग्रीकल्चर के लिए कोई लैंड अवेलेबल होगी, तो वो ये सोचेंगे कि हम इंडस्ट्री में अपने आप को इन्वॉल्व रखेंगे तो इतना ज़्यादा अर्न नहीं कर पाएंगे।
तो वो क्या करेंगे, अपने जो रूरल एरियाज़ की लैंड है उसके ऊपर एग्रीकल्चर की प्रैक्टिसेस को करना स्टार्ट कर देंगे और उसका मॉडर्न मॉडर्नाइजेशन करना शुरू कर देंगे, कुछ नए नए इक्विपमेंट्स खरीदेंगे और अपने ही एग्रीकल्चर को वो बढ़ाने की सोचेंगे और उसमें उनको प्रॉफिट मिलने लगेगा। तो जो ये डी इंडस्ट्रियलाइजेशन की प्रोसेस होगी कि जब लोगों को ये लगने लगेगा कि अब इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा मुनाफा नहीं रह गया है, तो लोग वापस एग्रीकल्चर के साइड चले जाएंगे क्योंकि उनको लगने लगेगा कि एग्रीकल्चर में इससे ज़्यादा मुनाफा मिल रहा है। फिर और अगर हम बात करें थर्ड फैक्टर की, यानी कि रीलोकेशन। अब रीलोकेशन को अगर हम देखें, रीलोकेशन का मतलब ये, जैसे कोई इंडस्ट्री है, सपोज करते हैं कि दिल्ली के आसपास में जैसे हमारा गाज़ियाबाद का रीजन है, काफ़ी सारी इंडस्ट्रीज़ लगी हैं। अब जो गाज़ियाबाद का रीजन है वो बहुत डेंसर पॉपुलेटेड है। अब जब वो डेंसर पॉपुलेशन है तो वहाँ पर जो इंडस्ट्रीज़ लगी हैं उनकी जो लैंड है वो कॉस्टली होती जा रही है। तो अब जब उनकी लैंड कॉस्टली होती चली जा रही है तो उनको ये लगता है कि हम अपनी इस लैंड को क्या करते हैं, सेल आउट कर देते हैं। और जो यहाँ पर उनको प्रॉब्लम्स आ रही हैं, जैसे कि पॉल्यूशन वगैरह बढ़ रहा है, तो एक साइड से जो हमारे पॉल्यूशन बोर्ड्स हैं वो उन इंडस्ट्रीज़ को कह रहे हैं कि आप यहाँ से मूव करिए। तो धीरे धीरे ये क्या करेंगे, अपने इस लैंड को यूटिलाइज़ करने की सोचेंगे और वो सोचेंगे कि यहाँ से अपनी इंडस्ट्री को सेटअप कर देते हैं हम किसी आउटर रीजन्स में, जैसे कि हापुड़ है, मुरादाबाद है या फिर अलीगढ़ रीजन है, तो वो उधर साइड मूव करेंगे क्योंकि वहाँ पर उनको लैंड भी सस्ती मिलेगी और इस टाइप से कोई प्रॉब्लम भी उनको नहीं होगी। और ये नियर बाई रीजन है नेशनल कैपिटल टेरिटरी रीजन से, तो उनको ट्रांसपोर्ट में भी वेल कनेक्शन मिलेगा। तो वो सोचेंगे अपनी इंडस्ट्री को क्या करते हैं, किसी ऐसे रीजन पे ले जाते हैं जहाँ पर उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम भी ना हो, उनका जो लैंड है उसका भी उनको प्राइस बहुत अच्छा मिल जाएगा और जो ये प्रॉब्लम्स हैं जो रोज़ दिन उनको अपनी इंडस्ट्री चलाने में आ रही हैं वो भी नहीं होंगी। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर माना जाता है काउंटर अर्बनाइजेशन का। फिर और देखें अगर जो एम्प्लॉयमेंट का रेट है, तो जैसे अगर वो गाज़ियाबाद में इंडस्ट्री थी तो वहाँ पर उसको इंडस्ट्री में जो लेबरर्स मिल रहे थे वो काफ़ी कॉस्टली मिल रहे थे, पर जब वो आउटर सराउंडिंग रीजन्स में आ जाएंगे तो वहाँ पर उनको जो लेबरर्स हैं उनकी वेजेस भी कम देना पड़ेंगी। तो ये एक फिर फैक्टर बन के आएगा काउंटर अर्बनाइजेशन का। फिर अगर कोई लोग ऐसे हैं जो दिल्ली में रह रहे हैं तो वहाँ पर उनका जो इन्वायरमेंट है वो काफ़ी पॉल्यूटेड है, तो वो सोचते हैं कि अरे अब हमारे पास इतनी तो वेल्थ है कि अब हम इजीली अपनी लाइफ को आगे सस्टेन कर सकते हैं। तो वो क्या करेंगे, कुछ ग्रीनर सिटीज़ की तरफ आ जाएंगे। जैसे कि सपोज़ करें अगर हम, तो जैसे बरेली रीजन है या फिर अगर हम बात करें तो कुछ उत्तराखंड रीजन है, तो वो लोग उधर से मूव करेंगे उन रीजन्स में, वहाँ पर उनको एक हेल्दी इन्वायरमेंट भी मिलेगा और उनकी लाइफ के लिए एक प्लेजेंट एटमॉस्फेयर भी मिलेगा। तो ये जितनी भी जो एक मैंने फैक्टर्स बोले आपको, ये सारे फैक्टर्स को हम अपने काउंटर अर्बनाइजेशन में दे सकते हैं। इसी से रिलेटेड जो हमारा डिस्क्रिप्शन है हम उसको अगर देते चले जाएंगे तो ये अपने आप में एक बेस्ट फैक्टर्स होंगे। और एग्जाम्पल जैसे कि मैंने आपको लास्ट lecture में भी बोला था और मैं वही बात बोलता हूँ, जो थॉट हैं, आप इनके थॉट्स को चेंज नहीं कर सकते, यहाँ पर जो प्रिंसिपल्स हैं उनको भी चेंज नहीं कर सकते, लेकिन जब आप अपने किसी भी एक थॉट को कोई एग्जाम्पल देंगे तो अगर आपका एग्जाम्पल बेस्ट सूटेड होगा तो डेफिनेटली जो भी एग्जामिनर होगा उसको वो चीज़ और क्लैरिटी से समझ आएगी और आपके कंसेप्ट के बारे में भी पता चलेगा कि आपने कंसेप्ट को कितने अच्छे से सीखा है। तो ये जो प्रॉब्लम्स हैं और जो ये टेक्निक्स हैं आपको ज़रूर अपने आंसर के अंदर इम्प्लीमेंट करना होंगी। अब एक और बात जो हमारे काउंटर अर्बनाइजेशन में बात करते हैं, अब जैसे कि दिल्ली रीजन है तो वहाँ पर यह है कि क्राइम रेट ज़्यादा है। अब जब क्राइम रेट ज़्यादा है तो बहुत सारे वहाँ पर जो फैमिलीज़ हैं जिनका बहुत रिच बैकग्राउंड नहीं है, तो वो यही सोचेंगे कि हम इतनी प्रॉब्लम्स में दिल्ली के रीजन में रह रहे हैं, उससे तो बेटर ये है कि हम किसी और प्लेजेंट सिटी की तरफ चलते हैं जहाँ पर हमें इस टाइप से कोई प्रॉब्लम देखने को ना मिले। फिर ऐसे ही प्रॉब्लम्स रेशियल बेसिस पे भी हो सकती हैं। जैसे कोई नॉर्थ ईस्ट का बंदा है तो वो ये सोचेगा कि दिल्ली में इस टाइप से ये रहता है कि कहीं ना कहीं लिंचिंग वगैरह की प्रॉब्लम आ जाती है, तो उनको लगेगा दिल्ली सेफ नहीं है और हमको किधर जाना चाहिए, अपने ही रीजन में। तो ये भी एक प्रॉब्लम बन के आएगा। साथ ही साथ अगर हम फिर देखें रेशियल, इथनिक, साथ ही साथ रिलीजन बेसिस में भी हमें ऐसी प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। फिर अगर हम बात करें जैसे कि कोई एक पर्टिकुलर बंदा है, उसने एक लैंड को अपना एक रेंट पर्पस के लिए, मतलब गवर्नमेंट से हंड्रेड ईयर्स के लिए ले रखा था। अब हंड्रेड ईयर्स का जब उसका वो पूरा हो गया तो जो भी जनरेशन्स उस पर वर्क करी लैंड्स पे वो तो ठीक है, फिर जब जैसे ही हंड्रेड ईयर्स ये पूरे हुए तो यहाँ पर अब गवर्नमेंट इनसे ये कह रही है कि आप इस ज़मीन को क्या करेंगे, खाली कर देंगे। अब जब इस लैंड रीजन को वो खाली कर देगा तो वो सोचेगा कि अब हमें यहाँ पे नहीं रहना चाहिए, क्योंकि अब हमारे पास कुछ खास बचा नहीं है काम करने के लिए, तो हमें कहाँ जाना चाहिए, अपने रीजन में वापस लौट जाना चाहिए। तो ये जो प्रॉब्लम्स हैं ये भी प्रॉब्लम्स कहीं ना कहीं काउंटर अर्बनाइजेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं। फिर ऐसे ही अगर हम देखें जैसे कि जो हमारे रूरल और जो बैकवर्ड रीजन्स हैं, अगर हम 1947 के बाद देखें तो वो इतने वेल कनेक्टेड नहीं थे। अगर हम आज प्रेजेंट टाइम पे देखें तो वो रीजन बहुत ज़्यादा वेल कनेक्टेड हो गए हैं, हर तरीके की सर्विसेज भी वहाँ पर पहुँच गई हैं। अब जब हर तरीके की सर्विसेज वहाँ पहुँच गई हैं तो जो पब्लिक है तो वो ये सोचेगी कि अब हम इतने डेंस रीजन्स में, पॉपुलेटेड रीजन में क्यों रहें, इतना तो हम जब वहीं पर रहेंगे तो हमें सर्विसेज भी सारी मिलेंगी और साथ ही साथ दिल्ली के कंपैरिजन में तो अर्निंग उनकी कम होगी, लेकिन उस रीजन में उनको जो अर्निंग मिलेगी वो सफिशिएंट होगी। तो ऐसी भी जो आइडियोलॉजी है ये डेफिनेटली जो ह्यूमन पॉपुलेशन है उसको अपने जो दूर के रीजन्स हैं वहाँ पर मूव करने के लिए कहीं ना कहीं रिस्पॉन्सिबल होती है। फिर अगर हम बात करें रेट ऑफ प्रॉपर्टी की, तो जैसे कि किसी अगर कोई एक माइग्रेट करने के लिए सोचता है किसी भी एक बैकवर्ड रीजन से किसी एक अर्बन एरिया में, तो वहाँ पे जो अर्बन एरिया है तो वहाँ पर उसकी लैंड जो है वो काफ़ी कॉस्टली है, तो वो उसको इतना आसानी से परचेज़ नहीं कर सकता। तो वो पहले कुछ दिनों तक तो वहाँ पर रेंट पे रहेगा ये सोच के कि आगे आने वाले समय में मेरा बिजनेस फ्लरिश हो जाएगा और मैं यहाँ पे लैंड परचेज़ कर लूँगा। लेकिन धीरे धीरे क्या होगा, जो लैंड का रेट है वो बढ़ता जाएगा। अब जब लैंड का रेट बढ़ता जाएगा तो उसको कुछ समय बाद ऐसा रियलाइज़ होगा कि अब यहाँ पे रहने से कोई फ़ायदा नहीं है, उससे बेटर यह है कि अपने ही रीजन में वापस लौट जाओ। तो ये सारी मैंने आपको एक प्रेजेंट डे का जो एक बिहेवियरल एग्जाम्पल्स हैं उनको दे के मैंने आपको बताया है कि काउंटर अर्बनाइजेशन क्यों होता है। आप अपने आंसर को इसी के अकॉर्डिंग फ्रेम करिए, ऐसे ही इंट्रोडक्शन देते हुए और धीरे-धीरे, और जब कभी भी इंट्रोडक्शन दें और अगर ऐसी कोई आपसे टर्म पूछी गई है तो सबसे बेटर तो उसमें यह रहेगा कि आप उसको एग्जैक्ट डेफिनेशन दें वहाँ पर, और फिर जब आप अपने उनके फैक्टर्स को गिनाएं तब उन फैक्टर्स में आप बताइए कि क्यों क्यों ऐसा होता है और क्या इसके ऐसे रोल हैं सिचुएशंस के जो प्ले करती हैं इस कंडीशन को अराइज करने में। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर टू। देखते हैं question number third, discuss the trends of emigration focusing on its major thrust. उत्प्रवासन में प्रवृत्तियों पर उनके प्रमुख दबाव पर विशेष रूप से ध्यान करते हुए चर्चा कीजिए। ये क्वेश्चन हमसे पूछा गया था 2014 में। अब अगर मैं बात करता हूँ यूपीएससी 2014 के इस क्वेश्चन की, तो सबसे पहले जो ये एमिग्रेशन है, इस एमिग्रेशन और माइग्रेशन में एक थोड़ा सा डिफरेंस माना गया है। माइग्रेशन मेनली कंट्री के अंदर होता है, एमिग्रेशन मेनली कंट्री से दूसरी कंट्री में होता है। तो जब कभी भी आप जैसे एयरपोर्ट पे जाएं तो वहाँ पर इमिग्रेशन ही के लिए बोला जाता है, इमिग्रेशन चेक, वहाँ कभी माइग्रेशन चेक नहीं कहा जाएगा। माइग्रेशन कंट्री के अंदर ही होगा। <clears throat> तो जो हमारे वेरियस पार्ट्स हैं वर्ल्ड के जहाँ पर इमिग्रेशन होता है, तो हमसे ये पूछा गया है इनकी प्रवृत्तियों, ट्रेंड्स के बारे में और उनके प्रमुख दबाव पर जो हमें विशेष रूप से ध्यान केंद्रित करना है उस पर हमें चर्चा करनी है। तो अगर मैं इंडिया की बात करूं तो इंडिया से जो एमिग्रेशन है सबसे पहले वो अनस्किल्ड लेबर का। अनस्किल्ड लेबर का सेंस ये कि जैसे कोई एक असिस्टेंट के तौर पे वर्क करेगा। अब असिस्टेंट के तौर पे ऐसे वर्क करेगा जैसे कि कोई यहाँ से गया तो जैसे कोई ट्रक ड्राइवर है तो ट्रक ड्राइवर के साथ में एक असिस्टेंट जिसका काम कुछ नहीं होगा स्किल का, सिर्फ इतना काम होगा जैसे ट्रक पार्किंग में लगवाना है, कोई paper वर्क है तो वो जाके paper को दे के आना है, लेके आना है। तो इतने से काम के लिए जो बाहर की कंट्रीज़ हैं वहाँ पे ज़्यादा पेमेंट है एज़ कंपैरिजन टू इंडिया। अगर हम इंडिया में बात करें तो इस टाइप की अनस्किल्ड जॉब्स की मैक्सिमम जो सैलरी है वो फाइव टू टेन थाउजेंड के अराउंड है। लेकिन यही सैलरी अगर आप किसी फॉरेन कंट्री को देखते हैं तो वहाँ पर ट्वेंटी थाउजेंड, थर्टी थाउजेंड तक आपको मिल जाती है। तो मेनली जो पर्सन्स इस टाइप की जॉब करने वाले हैं वो क्या करते हैं, फिर फॉरेन को प्रेफर करते हैं और फिर फॉरेन में जाकर अर्न करते हैं। तो ये एक सबसे बड़ा लॉजिक यानी कि अनस्किल्ड लेबर का। अनस्किल्ड लेबर को पेमेंट यहाँ की कंपैरिजन में वहाँ ज़्यादा मिलती है। फिर अगर हम बात करें सेकंड में कॉन्ट्रैक्ट लेबर एमिग्रेशन। अब अगर कॉन्ट्रैक्ट लेबर की बात करें तो एट प्रेजेंट में जो हमारे इंडिया में वेजेस हैं वो एक लेबर अगर स्किल्ड है तो अराउंड 500 उसका वेज है। लेकिन अगर हम किसी को कॉन्ट्रैक्चुअल की बात करें अगर, तो यही कॉन्ट्रैक्चुअल पर्सन इंडिया में ही टेन टू ट्वेल्व थाउजेंड के अराउंड अर्न करता है। लेकिन जब कॉन्ट्रैक्चुअल लेबर की बात आती है तो यही पर्सन जैसे कि किसी गल्फ कंट्री में जाएगा तो वहाँ पर इसके साथ कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा उस कंपनी का कि ये बंदा हमारी इस कंपनी में for the next two years he will work. तो जो टू इयर्स का उसको जो वेज डिसाइड होगा वो अराउंड थर्टी थाउजेंड और थर्टी फाइव थाउजेंड, तो that is much more higher in comparison to India. तो अगर हम इंडिया की बात करते हैं तो हमें जो ऐसा बंदा है उसको वहाँ पर ज़्यादा पेमेंट मिल रही है, तो डेफिनेटली वो बंदा फिर फॉरेन को ही कंट्री को प्रेफर करेगा। फिर अगर हम बात करें थर्ड वन यानी कि फ्री और पैसेज इमिग्रेशन, यानी कि फ्री और पैसेज इमिग्रेशन कुछ इस सेंस में, जैसे कि कोई भी बंदा है वो एक फ्री इमिग्रेशन करता है अपना किसी भी कंट्री में, और जैसे जर्मनी जाता है, यूएस जाता है या किसी गल्फ कंट्री में जाता है, तो वहाँ पर वो जाके किसी भी वर्क के लिए फ्री है, कुछ भी कर सकता है। अब वो फ्री वर्क के लिए वहाँ पर मे बी वो बिजनेस कर सकता है, मे बी वो वहाँ पर जॉब कर सकता है। अब जब जॉब करेगा वहाँ पर तो उससे भी कहीं ना कहीं वो सैलरी अटेन करेगा और उससे फिर वो रिटर्न इंडिया को रेमिटेंसेस देगा, यानी कि अपनी फैमिली तक देगा। तो ये हमारा थर्ड टाइप था। अगर हम फोर्थ की बात करते हैं जो इंडिया में सबसे ज़्यादा ट्रेंड देखने का मिलता है, वो मिलता है टेक्नोलॉजिकली एक्सपर्ट्स का, यानी कि जो हमारे आई आई टीएंस हैं, जो हमारे इंजीनियर्स हैं, जो एकदम ये कहा जाएगा कि जो हमारे बिल्कुल प्रीमियम इंस्टीट्यूट के, जो प्रीमियम इंस्टीट्यूट हैं, उनसे जो स्टूडेंट्स पास आउट होते हैं तो उसमें एक मेजॉरिटी में ये कहा गया कि मेजॉरिटी में उन लोगों का एक ही फोकस होता है कि इंडिया के अब्रॉड जाना और किसी प्रोजेक्ट पे वर्क करना। वहाँ पर उनको अर्निंग भी बहुत अच्छी मिलती है। फिर जब वो अर्निंग भी बहुत अच्छी मिलती है तो उनका भी ये एक फेम होता है कि हमने एक फॉरेन में यहाँ पर ये प्रोजेक्ट किया। तो जो टेक्नोलॉजिकली एक्सपर्ट्स हैं वो भी बहुत प्रेफर करते हैं इंडिया से बाहर जाना। इसी के ऊपर एक बार अवधारणा थी ब्रेन ड्रेन की, कि जो प्रिपरेशंस हो रही हैं वो तो इंडिया में हो रही हैं, लेकिन जो यहाँ के स्टूडेंट्स हैं वो मेनली कहाँ प्रेफर कर रहे हैं, फॉरेन कंट्रीज़ को। तो इमिग्रेशन का एक सबसे बड़ा फैक्टर हमें ये भी मिलता है और एक ये ट्रेंड भी देखने को मिलता है। फिर अगर हम बात करें तो जो हमारी लेबर है जो वेस्टर्न एशिया में जाती है, तो जो वेस्टर्न एशिया की अगर मैं बात करूं तो मैक्सिमम जो यहाँ पर लेबर है तो उसका सिर्फ एक ही ऑब्जेक्टिव है कि वहाँ पर जो उनका वेजेस हैं वो काफ़ी हाई हैं, तो जो उनकी अर्निंग है वो भी हाई है। तो डेफिनेटली एक हमारा बहुत बड़ा ट्रेंड है और एक हमारा मिलियंस में हमें ये ट्रेंड देखने को मिलता है कि जो इंडियंस हैं वो हमारे वेस्टर्न एशिया या फिर गल्फ रीजन्स में जाकर वर्क करते हैं। तो ये जो इंडिया का इमिग्रेशन ट्रेंड्स हैं, कहाँ कहाँ पर मैंने आपको सिक्स टाइप के अराउंड मैंने आप फिर फाइव टाइम्स के मैंने आपको ट्रेंड्स बताए कि कौन-कौन से लोग हैं, कहाँ कहाँ जाना प्रेफर करते हैं और उनसे क्या थ्रस्ट है जो मिलता है, मतलब कौन सी ऐसी अट्रैक्शंस हैं जिनको देख के ये लोग जाते हैं। तो ये हमने पूरा डिस्कस किया अपना इस क्वेश्चन नंबर थर्ड में। देखते हैं next question, question number four, account for the multiple problems of urban agglomerations. शहरी संकलनों की बहुविध समस्याओं के कारण बताइए। ये क्वेश्चन पूछा गया हमसे upsc 2014 में। अब देखिए, कुछ तो geography में ऐसे टॉपिक्स हैं जहां पर आप अपने से कुछ भी नहीं दे सकते, बस प्रेजेंट कर सकते हैं और वो प्रेजेंटेशन ही मैटर करेगी। लेकिन अब जैसे कि हम अपने इस वीडियो को देख रहे हैं तो यहाँ पर हम ह्यूमन geography से जुड़े, यानी कि मानव भूगोल से संबंध में जितने भी हमें questions हैं हम उनको डिस्कस कर रहे हैं। तो देखिए, अब यहाँ पर हमसे अप्लाइड फॉर्म में क्वेश्चन पूछे जाएंगे और अगर हम इस अप्लाइड फॉर्म को बहुत अच्छे से एग्जाम्पल्स को दे के अगर हम उनको प्रेजेंट करेंगे तो डेफिनेटली यह जो टॉपिक्स होते हैं ये बहुत स्कोरिंग टॉपिक्स होते हैं, क्योंकि ये आपको बताएगी कि जो आप एक सिविल सर्वेंट बनने वाले हैं तो वो जो सिविल सर्वेंट को एक विज़न चाहिए होगा, तो वो जो विज़न है वो आपको अपने इन टॉपिक्स के questions में दिखाना होगा और यही चीज़ें आपको औरों से अलग करेंगी। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो multiple problems of urban agglomeration, जैसे कि मैक्सिमम अगर मैं देखूं तो जो स्टूडेंट्स हैं उनका कहीं ना कहीं अर्बन सिटीज़ में आना होता है। जो लोग भी जो हमारे civil services के लिए preparation कर रहे हैं तो वहाँ पर आप देखिए जो आपकी सिटीज़ हैं उन सिटीज़ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं जो आप एक बिहेवियरल मैनर में बहुत अच्छे से प्रेजेंट कर सकते हैं। तो ये जो प्रेजेंटेशन होगा बस ये मैटर करेगा। तो अगर हम बात करें किसी सिटी की, तो जैसे कि कोई भी एक सिटी है वो जब डेवलप हो जाएगी मैक्सिमम, तो वो एक ये कहा गया कि मेट्रोपॉलिटन में या तो चेंज हो जाएगी और या फिर एक मेट्रो सिटीज़ के रूप में डेवलप हो जाएगी। अब जब वो सिटी डेवलप हो जाएगी तो मे बी एक म्यूनसिपैलिटी में डेवलप हो सकती है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो ऐसी सिटीज़ में मेनली जो होल्ड होगा वो इंडस्ट्रियलिस्टों का होगा या कैपिटलिस्टों का होगा, और ऐसी सिटीज़ में बहुत बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स बनने लगेंगी, बहुत बड़े-बड़े इंडस्ट्रियल हाउसेस बनने लगेंगे, बैंक्स अपने ऑफिसेस खोलने लगेंगे, ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन की बहुत अच्छी फैसिलिटीज़ बढ़ने लगेंगी। जो हेल्थ का सेगमेंट है यानी कि हॉस्पिटल्स वगैरह वो भी बहुत अच्छे देखने को मिलने लगेंगे। फिर एडमिनिस्ट्रेशन भी यहाँ पर अपना क्या करने लगेगा, ऑफिसेस को इस्टेब्लिश करने लगेगा। तो जब एडमिनिस्ट्रेशन के ऑफिसेज वहाँ बनने लगेंगे तो वहाँ ही पर ही रीजन्स में बार-बार जो जो प्रॉब्लम्स आ रही होंगी उन प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए जल्दी-जल्दी वर्क किया जाने लगेगा। जैसे रोड ख़राब होती है किसी रीजन की तो बहुत जल्दी वहाँ पर रोड बनती हुई दिखेगी आपको। तो ये जो सारी मैंने आपको एक इंट्रोडक्शन दिया, तो ये मैंने आपको कुछ अर्बन सिटीज़ के बारे में बताया। अब जब यहाँ पर ये सारी फैसिलिटीज़ होंगी तो बहुत रैपिडली यहाँ पर पॉपुलेशन बढ़ेगी, और जब पॉपुलेशन बढ़ेगी तो धीरे-धीरे जो यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चरल जो हमारा पूरा का पूरा ढांचा होगा, संरचनात्मक ढांचा होगा, वो कम पड़ने लगेगा और प्रॉब्लम्स आने लगेंगी। अब वो जो ढांचा हमारा जैसे जैसे कम पड़ेगा या कमज़ोर पड़ेगा तो वहाँ भी प्रॉब्लम्स आने लगेंगी। उसका अफेक्ट ये होगा कि जो वो अर्बन एरिया है या कोई सिटी है उसकी इकोनॉमी पे इम्पैक्ट आने लगेगा। अब जैसे कि अगर हम देखें दिल्ली को देखते हैं तो दिल्ली एक बहुत बड़ा हमारा हब है मेट्रोपॉलिटन में। तो बहुत सारी जो नियर बाई रीजन्स हैं जैसे कि यूपी के, हरियाणा के, पंजाब के, वो सब दिल्ली जाते हैं। पर धीरे-धीरे जब दिल्ली वो लोग जाएंगे तो वहाँ पर उनको प्रॉब्लम्स आने लगेंगी, जाम की प्रॉब्लम आने लगेगी, जो उनकी कॉस्ट है आने जाने की वो महंगी होने लगेगी। तो वो लोग क्या करेंगे, दिल्ली को प्रेफर करना कम कर देंगे और धीरे-धीरे जो अपने आसपास के जो अपने रीजन्स हैं पंजाब में, उत्तराखंड में, उन सिटीज़ में, वो वहाँ के नियर बाई सिटीज़ में जाकर अपनी डिमांड्स को पूरा करने की सोचना शुरू कर देंगे। तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं उनके ऊपर एक इम्पैक्ट हमें दिखने लगेगा। अब जब किसी एक पर्टिकुलर रीजन की इकोनॉमी भी ये कहा जाए कि डिक्लाइन होने लगे तो वहाँ पर कई सारी प्रॉब्लम्स बढ़ने लगती हैं, जैसे कि अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ने लगेगा, जैसे कि भूखमरी पड़ने लगेगी, साथ ही साथ जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसकी मैल प्रैक्टिसेस देखने को मिलने लगेंगी, यानी कि कुप्रशासन, भ्रष्टाचार बढ़ने लगेगा, इनसिक्योरिटीज़ बढ़ने लगेंगी, इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम्स बढ़ने लगेंगी। तो ऐसे रीजन के अंदर जो हमारे अर्बन एरियाज़ हैं जो कि टाइम टू टाइम अपने स्पीडली डेवलपमेंट नहीं करते हैं, वहाँ पर हमें कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स देखने को मिलने लगेंगी। तो अगर हम इन प्रॉब्लम्स को अब हम डिस्क्राइब मतलब करें अपने इस आंसर में, तो यहाँ पर हम सबसे पहले तो जो अपनी बात कह सकते हैं वो ये कि जो पॉपुलेशन है बहुत तेज़ी से बढ़ती है ऐसे रीजन्स में। अब जब ऐसे रीजन्स में बहुत तेज़ी से पॉपुलेशन बढ़ेगी तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये कि हमें उन रीजन्स में पॉपुलेशन कंट्रोल के लिए वर्क करना होगा और साथ ही साथ जो हमारा एडमिनिस्ट्रेशन है उसको इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए जो डिमांड है, जैसे कि कितने हाउसेस की नीड है तो उसको जल्दी से वहाँ बनवाना होगा, रोड्स के लिए, कनेक्टिविटीज़ के लिए, इन सब के लिए वहाँ पर वर्क करना तुरंत शुरू करना पड़ेगा। फिर अगर हम बात करें कि जब यहाँ के रीजन्स में पॉपुलेशन बढ़ेगी तो स्कूल्स की भी डिमांड आने लगेगी, तो जो स्कूल हैं उनके लिए भी हमें जल्दी जल्दी स्कूल्स को बनवाना होगा, हॉस्पिटल्स को इस्टेब्लिश करना होगा। तो यहाँ पर हमें एडमिनिस्ट्रेशन को बहुत तेज़ी से काम करना पड़ेगा। फिर अगर हम बात करते हैं इसी में, तो जो हमारे रीजन्स हैं, जैसे कि कोई एक पर्टिकुलर हमें उस सिटी में कोई एक पर्टिकुलर लैंड एरिया मिलता है जो खाली पड़ा है, तो हमें उसको पार्क्स में बनवा देना चाहिए। या फिर अगर हम बात करें तो उसको हमें एक हाउसिंग सोसाइटीज़ के रूप में डेवलप कर देना चाहिए। साथ ही साथ जो सिंगल स्टोरी बिल्डिंग्स हैं उनको भी कोशिश करनी चाहिए कि वो मल्टी स्टोरीज में चेंज हो जाएं, ताकि जो प्रॉब्लम है हाउसिंग की वो वहाँ पर ना होने पाए। फिर एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है पब्लिक ट्रांसपोर्ट की। तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट को अच्छा करना चाहिए। जब पब्लिक ट्रांसपोर्ट अच्छा होगा तो मैक्सिमम जो पब्लिक है वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट का यूज़ करेगी और जो अपने इंडिविजुअल व्हीकल्स हैं उनका यूज़ नहीं करेगी। उससे पॉल्यूशन कम होगा, उससे जो सड़कों पे भीड़ है वो कम होगी। तो अगर हम देखें जैसे हमारा दिल्ली है, लखनऊ है, तो यहाँ पर हमारे जो पब्लिक मोड के जो ट्रांसपोर्ट्स हैं वो अच्छे हैं। तो जब अच्छे हैं तो वहाँ पर मेजॉरिटी जो है पब्लिक की वो किसको प्रीफर कर रही है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट को। तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट में भी गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स ले रही है, जैसे कि इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स को लेके आ रही है। तो जब इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को लेके आएगी तो जो वहाँ पर हमारा एयर पॉल्यूशन है उसमें भी कहीं ना कहीं हमें कमी देखने को मिलेगी। फिर अगर हम बात करें जो हमारा ये रीजन है, यानी कि अर्बन पॉपुलेशन रीजन है, यहाँ पर हमें वाटर की बहुत प्रॉब्लम दिखती है, तो हमें वाटर के ऊपर वर्क करना होगा। यानी कि ये जो हमारी सिटी है इसके ऊपर हमें एक 365 डिग्री अप्रोच करना होगी, और जब 365 डिग्री हम इसको अप्रोच करेंगे तभी हम कह सकते हैं कि इसकी अप्रोच से हमें जो हमारा रीजन है उसमें प्रॉब्लम्स कम दिखेंगी या फिर प्रॉब्लम्स नहीं आएंगी। तो जैसे कि अगर मैं बात करता हूं कि जब हम किसी सिटी की बात करें तो जैसे देखिए प्रॉब्लम्स एयर की, प्रॉब्लम वाटर की, हाउसिंग की, ट्रांसपोर्ट की, तो ये सारी की सारी प्रॉब्लम्स हैं हमारे अर्बन अग्लोमरेशंस की या फिर शहरी संकलनों की। तो अगर हम इन सारी प्रॉब्लम्स को वहाँ पर लिखते चले जाएं, साथ ही साथ जो फ्लाईओवर्स हैं फिर हमें उनकी भी नीड होगी और हमें वहाँ पर फ्लाईओवर, अब जैसे कि अगर हम देखें अपने इंडिया में तो जो जितना बैकवर्ड रीजन है वहाँ पर आप देखिए कि जो फ्लाईओवर हैं, ओवर ब्रिजेज हैं, उनका जो कंस्ट्रक्शन स्पीड है वो काफ़ी स्लो है, यानी कि एक फ्लाईओवर को बनने में दो तीन चार साल लग जाते हैं, जब तक उस सिटी में कितनी प्रॉब्लम आती रहती है। तो यहाँ पर जो स्पीड ऑफ वर्क है उसको भी कैसा होना चाहिए, रैपिड, तभी हम इन सारी प्रॉब्लम से दूर जा सकते हैं या फिर हमारे जो ये नगरीय क्षेत्र हैं उनमें इन तरीके की समस्याएं नहीं आएंगी। तो हम अपने इस क्वेश्चन के आंसर में इसको एक बेस्ट मैनर में डिस्क्राइब करते हुए लिख सकते हैं, जहां पर मैंने आपको एक एक प्रॉब्लम से आपको रूबरू कराया। तो देखते हैं next question, question number five, rural urban fringe, नगर ग्रामीण उपांत। ये क्वेश्चन हमसे पूछा गया यूपीपीएससी 2014 में। अब जैसे कि एक हमारी कोई सिटी है, ठीक, इस सिटी का जो मेन कंसंट्रेशन है वो यहाँ पर है। अब जब हम इस सिटी से थोड़ा आउटर रीजन की तरफ चलेंगे, यानी कि हम इस रीजन में आते हैं, तो जब हम इस रीजन में आएंगे तो ये एक बेल्ट मिलेगी हमें, यानी कि इस सिटी का जो हमारा अर्बन, जो हमने लास्ट lecture में बात की थी अर्बन इन्फ्लुएंस की, तो यहाँ वाले रीजन में तो सब कुछ अच्छा मिल रहा है, जैसे कि कनेक्टिविटी भी अच्छी मिल रही है, सब कुछ मिल रहा है। लेकिन जो हमारा ये वाला रीजन है और इस रीजन के फर्दर जब हम आगे जाएंगे तो हमें यहाँ पे ग्रामीण क्षेत्र मिलेगा। तो इस बेल्ट में ये जो पेटी है हमारी, इसी को हम कहते हैं नगर ग्रामीण उपांत या रूरल अर्बन फ्रिंज। यानी कि अर्बन रीजन तो हमारा यहाँ तक है, ये यहाँ से हमारा रूरल रीजन शुरू होता है। तो बीच की जो एक ट्रांसमिशन जोन है इसको हम क्या नाम देते हैं, नगर ग्रामीण उपांत, यानी कि इन दोनों के बीच की बात की जा रही है। तो ये हमारा पूरा का पूरा उपांत रीजन है। अब अगर हम इस उपांत की बात करें, यहाँ पर हमसे जो क्वेश्चन पूछा गया वो एग्जैक्टली ये था कि ये है क्या, तो हमने इसको बता दिया ये कौन-कौन सी पेटी कहाँ से कहाँ तक बैठती है, लेकिन फिर भी एग्जैक्ट इसकी डेफिनेशन हमें कहीं पे भी देखने को नहीं मिलेगी। हाँ, लेकिन ये कहा जा सकता है कि जो हमारा रूरल अर्बन फ्रिंज है ये एक ट्रांसमिशन जोन है जो कि हमारा जो सिटी का लैंड रीजन है और जो हमारे रूरल एरियाज हैं जहाँ पर एग्रीकल्चर हमें देखने को मिलता है, उसके बीच का रीजन यह होता है। अब क्या होगा, जैसे कि ये एक कोई सिटी है, ये धीरे-धीरे क्या करेगी, बढ़ना शुरू होगी। तो जब ये बढ़ेगी तो इसकी अप्रोच क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी। तो यहाँ पे जो इसकी रूरल एरियाज हैं, ये जो पेटी है ये धीरे-धीरे क्या होने लगेगी, कम होने लगेगी। अब जैसे पहले तो ये थोड़ा इतना रीजन था हमारे पास, अब जब ये थोड़ा टाइम गुजर गया तो यहाँ पर हमें ये देखने को मिलेगा कि जो ये पेटी है ये कम हो गई, तो फिर ये थोड़ा आगे की तरफ एक्सटेंड कर जाएगी। तो जब ये एक्सटेंड करेगी तब हम इसको आगे की तरफ बढ़ाते चले जाएंगे। तो एग्जैक्ट इसके बारे में बस ये कहा जाता है कि ये एक रीजन है रूरल और अर्बन के बीच में। अब अगर मैं इन प्रॉब्लम्स की बात करूं या फिर इस रीजन में बात करूं तो यहाँ पर जो पॉपुलेशन ग्रोथ है वो बहुत तेज़ी से मिलती है, यानी कि जो हमारा नगर वाला क्षेत्र है यहाँ पर हमारा खूब सारा तेज़ी से इंडस्ट्रियलाइजेशन मिलता है, भीड़ भाड़ भी मिलता है, और इस तरीके से जो ये हमारा रीजन है यहाँ से पब्लिक क्या करने लगेगी, इस अर्बन फ्रिंज के ओर पर मूव करने लगेगी। यानी कि जो मेन अर्बन एरिया है उससे हम करीब 15-20 किलोमीटर आगे वाले रीजन की बात करते हैं, क्योंकि अर्बन फ्रिंज में जो लैंड है वो काफ़ी चीपर होती है, तो पब्लिक क्या करेगी, उस रीजन में जाके अपना रहना या सेटलमेंट करना शुरू कर देगी। अब जब वहाँ पर पब्लिक रहना शुरू कर देगी, डेवलपमेंट्स होना शुरू हो जाएंगे, तो वहाँ पर फिर प्रॉब्लम्स आना शुरू होंगी। तो वहाँ पर प्रॉब्लम ये आना शुरू होंगी, सबसे पहले जो हमारी सीवेज है, यानी कि जो सीवेज का सिस्टम है, इस सीवेज के सिस्टम में प्रॉब्लम आएगी, क्योंकि अचानक से इतनी सारी पॉपुलेशन उन रीजन में जाके रहना शुरू कर देगी। फिर वहाँ पर ट्रांसपोर्ट की प्रॉब्लम आने लगेगी। साथ ही साथ जो टैक्स सिस्टम है वो बिल्कुल सिटी के ऊपर बेस होगा, पर वो रीजन कैसा होगा, आउटर होगा, बैकवर्ड होगा, इसलिए जो वहाँ के टैक्स रेट्स होंगे वो काफ़ी ज़्यादा होंगे। अब धीरे-धीरे क्या होगा, जब वो रीजन सिटी में इंक्लूड हो जाएगा, फिर अर्बन फ्रिंज आगे बढ़ जाएगी, और ऐसे ही धीरे-धीरे वहाँ पर क्या देखने को मिलने लगेगा कि जब इतनी सारी पॉपुलेशन वहाँ पे पहुँचेगी इस रूरल अर्बन फ्रिंज में, तो पॉल्यूशन की भी प्रॉब्लम आने लगेगी। फिर वहाँ का जो पर्टिकुलर रीजन होगा तो किसी एक सोसाइटी पे बेस नहीं होगा, तो जब किसी एक पर्टिकुलर सोसाइटी पे बेस नहीं होगा तो वहाँ पे मिक्सचर होगा कल्चर्स का, वहाँ पर रिलीजन्स का कल्चर होगा। तो कई सारे जो ह्यूमन बिहेवियर हैं वो हमें एक से दिखते हुए मिलेंगे और उनके अंदर कल्चर्स पे डिवीज़न भी देखने को नहीं मिलेगा, यानी कि कई सारे कल्चर्स के लोग, रिलीजन्स के लोग उन सारे रीजन में आके रहना शुरू कर देते हैं। अब यहाँ पर क्या होगा, जो ये रीजन है मेनली जो ये डेवलप हुआ है, ये था तो किसी टाइम पे एग्रीकल्चर बेस पर जब पब्लिक ने वहाँ पर रहना शुरू कर दिया, ह्यूमन पॉपुलेशन वहाँ सेटल होने लगी, तो वहाँ पर एक प्रॉब्लम ये आने लगेगी कि जो हमारी एग्रीकल्चर की लैंड है वो डिस्ट्रॉय होने लगेगी, क्योंकि लोग उसको क्या करना शुरू कर देंगे, वहीं पर रहना शुरू कर देंगे और जो सारी लैंड थी एग्रीकल्चर की वो वहाँ पर ख़राब हो जाएगी। लेकिन उस रीजन में लैंड की डिमांड बढ़ने से, यानी कि जो हमारा रूरल अर्बन फ्रिंज है, लैंड की कॉस्टिंग बढ़ने लगेगी। तो जब लैंड की कॉस्टिंग बढ़ने लगेगी तो डेफिनेटली कहीं पे बेनिफिट होगा तो कहीं पर लॉस होगा। अब अगर हम फिर बात करें, जो सबसे मेजर प्रॉब्लम्स आती हैं रूरल अर्बन फ्रिंज की बात में अगर हम करें, तो ये मेनली वो रीजन होता है जहाँ से अर्बन एरिया का जो हमारा कचरा है, वेस्ट है, जो हमारे एक्सक्रीटा है, यानी कि जो हमारा वेस्ट है, उनको सब कहाँ लाके डंप किया जाता है, मेनली इन्हीं अर्बन फ्रिंज वाले रीजन्स में। पर अब वहाँ पर जनसंख्या पहुँच गई है रहने के लिए, तो जो आसपास का एरिया है वो हेल्दी नहीं है रहने के लिए, वो कहीं ना कहीं हेल्थ के ऊपर इम्पैक्ट डाल रहा है। फिर साथ ही साथ जो अर्बन फ्रिंज का रीजन होता है वहाँ पर बहुत ज़्यादा सुविधाएँ नहीं होती हैं, जैसे कि electricity, water, sewer, transport, education, health या स्वास्थ्य। तो जो ये हमारी बेसिक फैसिलिटीज़ हैं ये भी उन रीजन्स में अच्छे से डेवलप नहीं होती हैं। साथ ही साथ मैंने आपको ज़मीन की बात बताई थी कि वहाँ पर जो वो रीजन है तो वहाँ पर जब अचानक से डिमांड बढ़ेगी तो लैंड की वैल्यू क्या होने लगती है, बढ़ने लगती है। फिर अब यहाँ पर ये देखा जाएगा कि जो यहाँ पर लोग रह रहे थे या फिर जो रहने के लिए आते हैं तो वो मेनली मलिन बस्तियों वाले क्षेत्र हो जाते हैं। जैसे कि जो हमारी लेबर क्लास वगैरह लोग हैं वो वहाँ पर रहना शुरू कर देते हैं और वो एक मलिन बस्तियों में या जिसे कहा जाए ट्रांसफॉर्म हो जाएंगे। और आगे चलकर ये कहा गया कि एक जो हमारे ह्यूमन सेटलमेंट्स हैं वो एक झुग्गी झुपड़ियों टाइप का रीजन वहाँ पर पूरा डेवलप हो जाएगा। तो अब उसको फर्दर हम डेवलप भी नहीं कर पाएंगे क्योंकि यह बहुत कंजस्टेड डेवलप होता है। तो पहले से ही जब कंजस्टेड बना होगा तो उसके अंदर आप ना तो कोई चौड़ी सड़कें डाल सकते, इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई भी देना मुश्किल। तो जो रूरल अर्बन के फ्रिंज के जो रीजन्स होते हैं तो मेनली वहाँ पर कैसे लोग रहते हैं, क्या वहाँ पे प्रॉब्लम्स आती हैं, तो ये सारा हम अपने इस क्वेश्चन नंबर फाइव में डिस्क्राइब करेंगे। इंट्रोडक्शन मैंने आपको बताया था, आगे ये सारी बातें बताई कि कैसे ये पेटी धीरे-धीरे आगे बढ़ती है, कौन लोग हैं जो वहाँ जाके रहना शुरू कर देते हैं और किस टाइप की प्रॉब्लम्स हैं जो वहाँ पर आती हैं। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
देखते हैं question number six, define urbanisation, analyse the causes and consequences of migration from rural to urban areas in India. नगरीकरण को परिभाषित कीजिए तथा भारत के गांवों से शहरों की ओर जनसंख्या प्रवास के कारणों एवं परिणामों का विश्लेषण कीजिए। ये क्वेश्चन हमसे पूछा गया है यूपीपीएससी 2014। अब अगर हम देखें तो प्रेजेंट सिनेरियो में जैसे हमारी कंट्री इंडिया एक विकासशील देश है, यानी कि डेवलपिंग कंट्री है, तो अगर डेवलपिंग कंट्री है तो यहाँ पर एक मेजर प्रॉब्लम है अर्बनाइजेशन, और अर्बनाइजेशन में जो माइग्रेशन होता है वह एक मेजर प्रॉब्लम है, यानी कि जो गांवों के क्षेत्र के लोग हैं वो परस्पर शहरी क्षेत्रों की तरफ जाते हैं, या तो रोज़गार की तलाश में या फिर हेल्थ सर्विसेज, कोई अपना बीमार है तो उसको इलाज कराने के लिए, साथ ही साथ कोई पढ़ने के लिए। तो कई सारी ऐसी समस्याएँ हैं जो हमारे इस प्रवासन यानी कि जो माइग्रेशन है उसके कारण हमें देखने को मिलती हैं। तो ये क्वेश्चन अगर हम देखें तो प्रेजेंट सिनारियो से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। तो सबसे पहले हम अर्बनाइजेशन को डिफाइन करेंगे, जैसा कि हमने अपने पुराने क्वेश्चन रूरल अर्बन फ्रिंज में डिज़ाइन किया, यानी कि कोई एक पॉपुलेशन है जो किसी एक पर्टिकुलर रीजन पर रहेगी, वहाँ पर धीरे धीरे डेवलपमेंट्स होंगे और फिर डेवलपमेंट्स होते होते वहाँ पर जो डेवलपमेंट की स्पीड है वो तेज़ी से बढ़ेगी, और जब तेज़ी से बढ़ेगी तो वो पूरा का पूरा एक रीजन हमारा एक अर्बन और मेट्रो सिटी या फिर हम ये कह सकते हैं कि म्यूनसिपैलिटी के रूप में डेवलप होगी। तो ऐसे अर्बनाइजेशन होगा। अब अगर हम बात करें तो जो हमारी 2001 के और 2011 यानी कि जो हमारा सेंसस हुआ है, तो जो हमारा ये सेंसस हुआ इसमें हमने दो टाइप की सिटीज़ को देखा है, मतलब जो हमारे यहाँ मानी गई हैं। तो एक है कॉन्स्टिट्यूशनल सिटीज़, यानी कि ये वह कॉन्स्टिट्यूशनल सिटीज़ हैं जिसमें ओवरऑल सभी स्थान आते हैं। जैसे कि अगर हम बात करें कॉन्स्टिट्यूशनल में, जैसे हमारा कोई नगर पालिका क्षेत्र, नगर निगम का क्षेत्र, कोई कैंटोनमेंट बोर्ड क्षेत्र या फिर कोई नोटिफाइड एरिया, तो इन सबको हमने एक नगर का रूप माना है। तो ये तो हमारा एक कॉन्स्टिट्यूशनल सिटीज़ हो गया। बिल्कुल ऐसे ही शहरों को अगर हम दूसरी तरह क्लासीफाई करें तो दूसरे में एक नाम आते हैं जिनको हम सेंसस सिटीज़ या फिर जनगणना नगर कहते हैं। अब जनगणना नगर में मेनली वह सिटीज़ हैं जहाँ पर 5000 से ज़्यादा पॉपुलेशन हो। इस 5000 पॉपुलेशन में जो मेल हैं अप्रॉक्सीमेटली 75% वो नॉन एग्रीकल्चर वर्क में इन्वॉल्व हों।
अगर हम थर्ड की बात करें तो जो ये 5000 की पॉपुलेशन से अबव सिटीज़ हैं उनमें जो डेंसिटी है वो कम से कम 400 पर किलोमीटर होनी चाहिए। तो अर्बनाइजेशन को जो हमारा सेंसस है 2001 2011, तो वहाँ पर कुछ ऐसे प्रोविज़न बताए गए हैं। तो जब ऐसे प्रोविज़न बताए गए उसके अकॉर्डिंग ही हमने ये माना है कि यह रीजन अर्बन रीजन होगा, यानी कि शहरी संकुल होगा, और ये रीजन हमारा रूरल होगा। अब यहाँ तो हमने अर्बनाइजेशन की बात की कि अर्बनाइजेशन की जो एग्जैक्ट लीगल डेफिनेशन होगी वो क्या होगी। अब अगर हम बात करते हैं कॉजेज़ और कंसीक्वेंसेस की, यानी कि जो भारत जैसे विकासशील देश हैं इनमें जो जनसंख्या प्रवास के कारण हैं और परिणाम हैं उनके बारे में, तो देखिए सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो जो पलायन के सबसे मुख्य कारण है उसमें एक सबसे इम्पॉर्टेंट है रोज़गार, यानी कि व्यक्ति अपने रोज़गार के लिए किसी भी ऐसे शहरी क्षेत्रों में काम करने के लिए जाता है। और अगर हम बात करें तो दूसरा जो एक सबसे मुख्य कारण है जो हमारे शहरी क्षेत्र हैं, तो जो यहाँ की बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स, लाइफ स्टाइल, जो चकाचौंध है, ये हमारे रूरल एरिया के रीजन्स को अपनी ओर अट्रैक्ट करती है। तो इन दो कारणों को सबसे बेसिक कारण माना गया है माइग्रेशन का। अब अगर हम देखें तो यहाँ पर हम इसको ब्रीफ में बता सकते हैं। जैसे अगर हम बात करते हैं कि कोई इंडस्ट्रियल रीजन है तो वहाँ पर जो शहरी क्षेत्रों की ओर है तो वहाँ पर यह प्रवास ज़्यादा देखने को मिलेगा। फिर अगर हम बात करें तो जो गांव में बेरोज़गारी है वहाँ पर जो वेजेस हैं उनमें अनसर्टेनिटी है, जैसे कभी काम है तो उनको वेजेस ज़्यादा मिल रही हैं, कभी काम नहीं है तो उनको वेजेस कम मिल रही हैं। तो ये जो कंडीशंस हैं, साथ ही साथ हम देखें सेवाओं और सुविधाओं का अभाव हमारे रूरल रीजन्स में, तो जैसे सबसे इम्पोर्टेंट में अगर हम देखते हैं तो रूरल और जो हमारे ये बैकवर्ड रीजन है, जो सर्विसेज हैं जैसे हेल्थ, किसी को कोई बीमारी हो गई तो उसे कहाँ जाना पड़ रहा है, शहर में। तो ऐसी एक मेंटलिटी डेवलप हो रही है रूरल रीजन्स में कि यहाँ पर कोई भी ऐसी सुविधाएँ नहीं है तो उससे बढ़िया है हम कहाँ जाके रहते हैं, शहर में। साथ ही साथ कोई और सेवा है जैसे कोई प्रमाण पत्र बनाना है, कोई सर्टिफिकेशन होना है, कोई ट्रेनिंग करनी है, तो आपको कहाँ जाना पड़ेगा, सिटीज़ में। तो ये जो सारी प्रॉब्लम्स हैं इसके कारण भी ऐसा होता है कि जो माइग्रेशन को कहीं ना कहीं प्रमोट करता है। फिर अगर हम बात करें तो जो हमारी एग्रीकल्चरल लैंड्स हैं उन एग्रीकल्चरल लैंड का साइज़ भी काफ़ी छोटा है। मैक्सिमम जो लैंड होल्डर्स हैं उनका, तो उनको आउटपुट भी अच्छा नहीं मिलता है। फिर अगर हम देखें जैसे रूरल रीजन्स हैं तो बैकवर्ड रीजन्स हैं तो वहाँ पर डिवीज़न है सोसाइटी में। अब सोसाइटी में डिवीज़न, जैसे कि कोई एक रिलीजन है तो उसी रिलीजन में ये अपर कास्ट, ये लोअर कास्ट, तो ये जो डिवीज़न है, जो ऑर्थोडॉक्स मेंटालिटी है, तो ये सारी प्रॉब्लम्स भी कहीं ना कहीं माइग्रेशन को प्रमोट करती हैं। फिर अगर हम देखें तो जैसे रिलीजन टू रिलीजन आपस में कहीं ना कहीं स्ट्रगल देखने को मिलता है या कहीं पर क्लैशेस देखने को मिलते हैं, तो ये भी एक रीजन है, रीज़न है माइग्रेशन का। अब अगर हम देखें जैसे इन सारे फैक्टर्स को कि धीरे धीरे क्या हुआ है, हमारा माइग्रेशन बढ़ा है। अब जो रोज़गार के साधन हैं उनमें क्या हुआ है, धीरे धीरे बढ़ोतरी हुई है शहरी क्षेत्रों में। लेकिन अगर हम रूरल एरियाज़ की बात करें तो वहाँ पर भी क्या हुआ है, कहीं ना कहीं कुछ ऐसी समस्याएँ आई हैं कि वहाँ पर रोज़गार कम हुआ है। अब अगर हम देखें तो रोज़गार के साधनों को और मांग की अपेक्षा जो धीमी गति से बढ़ना, गुंडागर्दी बढ़ना, कानून व्यवस्था में गिरावट आना, सुविधाओं का स्तर गिरना, गंदी बस्तियों का पर्यावरण प्रदूषण आदि का बढ़ना, ये सब ऐसे कारण हैं जिससे कि शहर भी अपना आकर्षण जो है, जो अट्रैक्शन है, उसमें वो बनाए रखने में कहीं ना कहीं फेल हो रहे हैं। अब जो हम बात करते हैं तो जो कभी-कभी सिटीज़ में हमें मिनिमम जो सर्विसेज हैं वो तक नहीं मिल पाती हैं, तो जब हमें वो भी नहीं मिल पाती हैं तो कहीं ना कहीं ये हमारा माइग्रेशन और जो हुआ हमारा सिटीज़ में उसका एक रिज़ल्ट देखने को मिलता है। तो अब अगर हम बात करें तो ये मैंने पूरा एक डिस्क्रिप्शन दिया आपको कि अर्बनाइजेशन है क्यों, माइग्रेशन होता क्यों है। तो अगर हम माइग्रेशन के होने की ही बात करें तो इनका एक सबसे बड़ा जो रीज़न है, अगर अब हम अपने क्वेश्चन को ब्रीफली लिखेंगे तो उसमें हम कुछ इकोनॉमिकल रीजंस दे सकते हैं, कुछ हम सोशल रीजंस दे सकते हैं, कुछ हम पॉपुलेटेड या फिर हमारे डेमोग्राफिक या फिर हमारे ह्यूमन geography या फिर ह्यूमन साइंसेस से जुड़े हम रीजंस को वहाँ पर दे सकते हैं। साथ ही साथ अगर अब हम बात करें तो जो इनके हमें जिसे कहा जाए परिणाम जो हमें देखने को मिलते हैं अपने अर्बनाइजेशन के, तो उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट जो हमें बात मिलेगी वो एक ये मिलेगी कि प्रवासी जनन क्षेत्र तथा खुद प्रवासी तीनों पर गहरा प्रभाव डालता है। यानी कि अगर हम देखें प्रवासी गंतव्य, यानी कि जो माइग्रेटेड पर्सन है वो जहाँ जाएगा वहाँ पर भी इफेक्ट डालेगा, फिर जहाँ से वह खुद आया है निकल के उस रीजन पे भी अफेक्ट डालेगा, और तीसरी बात अगर मैं करता हूँ तो वो अपने ऊपर भी एक अफेक्ट डालेगा। तो माइग्रेशन से तीनों फैक्टर्स अफेक्टेड होते हैं, खुद जहाँ जाएगा और जहाँ से आया है।
अब अगर हम देखें दो, जहाँ प्रवासी पहुँचता है और जहाँ से चलता है, दोनों के जनसांख्यिकी संरचना में मात्रात्मक व गुण, गुणात्मक परिवर्तन करता है, यानी कि क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव दोनों ही रूप में उसको वह अफेक्ट करेगा। अब अगर हम देखें तो सबसे पहले जो ये अफेक्ट डालेगा तो पॉपुलेशन की डेंसिटी पे, पॉपुलेशन की ग्रोथ पे, प्रोडक्टिविटी पे, साथ ही साथ एज, लिंग, अगर हम बात करें सेक्स, साथ ही साथ हम बात करें एजुकेशन, इन सब के जो फील्ड्स हैं उनमें एक अकेला माइग्रेटेड पर्सन अफेक्ट डालता है। अब अगर हम देखें तो जो हमारे माइग्रेटेड पर्सन्स हैं या फिर जो हमारा प्रवासी हैं, ये अपने को एक नए परिवेश के साथ जोड़ने में अनेक दिक्कतों का इनको सामना भी करना पड़ता है। जैसे कि जो गांव का क्षेत्र है वहाँ पर उनका जो रहना है वो कैसा होगा, अब शहरों में जाके उनका कैसा रहना होगा, तो दोनों में अफेक्ट देखने को मिलेगा। साथ ही साथ अगर हम बात करें ग्रामीण अंचल की, तो जो आर्थिक विपन्न लोग हैं वो शहरी अंचलों में प्रवास करते हैं। उससे क्या होगा, जो हमारे रूरल बैकग्राउंड के लोअर क्लास के लोग होंगे तो वहाँ पर उनको एक सिटीज़ में भी जो अनडेवलप्ड रीजन्स हैं वहाँ जाके उनको रहना पड़ेगा। तो उससे क्या होगा, जो स्लम एरिया है सिटीज़ में उनको उसमें बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। पर्यावरण भी हमें कहीं ना कहीं अफेक्टेड देखने को मिलेगा, क्राइम रेट भी मिलेगा। जहाँ पर कुछ हमारी समस्याएँ हैं जैसे कि जल भराव हो जाने की उन मलिन बस्तियों में, तो ये प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिलेंगी। हेल्थ सर्विसेज में प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। साथ ही साथ अगर हम बात करें तो पॉल्यूटेड वाटर, पॉल्यूटेड एयर, और जिससे कि जो पॉल्यूटेड वाटर है, एयर है, इससे जो प्रॉब्लम्स आएंगी वो भी उस पर्सन को फेस करना पड़ेंगी। तो जिससे क्या होगा, जो हमारा एक अर्बन एरिया का इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको कहीं ना कहीं अफेक्ट देखने को मिलेगा। तो ये हमारा जो क्वेश्चन था उसका एक ब्रीफ डिस्क्रिप्शन कि कहाँ पर। अब जैसे देखिए, अब थॉट की मैंने बात की तो एक मैंने बिल्कुल लिंकेज मैनर में जहाँ पर आपसे कहा मैंने जो माइग्रेटेड पर्सन है वो तीन चीज़ों पर अफेक्ट डालेगा, खुद पर, जहाँ से आया है और जहाँ जाएगा। तो अगर आप इस स्टेटमेंट को देखें तो इसमें एक डेप्थ है, तो जो आपके answers होंगे उसमें ये बात ज़रूर, इस बात की वैल्यू होगी कि आपने कैसी लैंग्वेज का यूज़ किया है। लैंग्वेज इजी हो लेकिन वेटेड हो, ऐसी भी ना हो कि बहुत टफ हो, मतलब सिंपल वर्ड्स हों लेकिन उनका जो वेट हो वो एक वेटेड मैनर में ही होना चाहिए। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, question number seven. Question number seven को अगर हम देखें तो describe the basis and methods of determining urban hierarchy. नगरीय पदानुक्रम के निर्धारण के आधारों एवं विधियों का वर्णन कीजिए। तो ये जो क्वेश्चन है ये हमसे पूछा गया था यूपीपीएससी 2015 में। तो अब इसी की हम बात करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर सेवन में। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन है, सबसे पहले अगर हम बात करते हैं अर्बन हायरार्की, तो जो ये अर्बन हायरार्की है ये क्या है? तो जैसे हम ह्यूमन geography की बात करते हैं तो इसमें हमें कई सारे चीज़ें देखने को मिलती हैं। जैसे पहले कोई एक छोटा सा रूरल सेटलमेंट, फिर वो धीरे धीरे बढ़ता चला जाएगा, पॉपुलेशन बढ़ेगी तो सर्विसेज बढ़ेंगी, और जैसे जैसे वहाँ पर सर्विसेज बढ़ेंगी तो वहाँ पर कहीं ना कहीं चेंजेस हमें देखने को मिलेंगे। तो जो हमारा ये अर्बन हायरार्की है, इसका जो मतलब होता है कि जैसे कि जो हमारा बस्तियों के आकार हैं तथा उनसे अन्य बातें, जैसे कि उनके द्वारा किए गए कार्य एवं सुविधाओं के आधार पर विभिन्न श्रेणियों में विभाजित करना। तो जो उनका काम, जो उन रूरल सेटलमेंट्स या फिर हम सिर्फ सेटलमेंट्स की बात करें अगर, तो जो वर्क किया जाएगा उसके आधार पर हम इन सेटलमेंट्स को डिवाइड करते हैं। और इसी को जब हम डिवाइड करेंगे तो हम बात करेंगे पदानुक्रम की और हायरार्की की। तो यहाँ पर जो मैंने एक सबसे सिंपल बात करें कि जो हमारे सेटलमेंट्स हैं, अब जैसे कि अगर हम देखें एक हमारा म्युनिसिपैलिटी सिटी है, उसकी सर्विसेज देने का जो फील्ड होगा वो अलग होगा। अगर हम किसी नगर पालिका क्षेत्र में जाएँ तो वहाँ के जो रीजन में एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज होंगी वो अलग होंगी। अगर हम किसी कमिश्नरेट पे जाएँ तो वहाँ पर अलग होंगी। तो ये जो हमारा पदानुक्रम है, यानी कि जो छोटा सिटी है, जैसे कि मैंने आपको बात की थी सेंसस सिटीज़ की, जहाँ पर 5000 से अबव पॉपुलेशन की, और फिर एक पॉपुलेशन की बात हमने वहाँ की थी जो हमारे म्युनिसिपैलिटीज़ में है, जो हमारे म्युनिसिपल बोर्ड्स में है, जो हमारे नोटिफाइड एरिया में है, तो वहाँ पे जो हमारी सेटलमेंट्स हैं उनकी सर्विसेज अलग होंगी। तो जो इन सेटलमेंट्स का किया गया वर्क है उसको जब हम उन डिवाइड करेंगे कि किसके पास ज़्यादा वर्क करने की पावर होगी और किसके पास कम, और कहाँ पर सर्विसेज ज़्यादा हैं और कहाँ कम, उसे हम कहेंगे हायरार्की या फिर पदानुक्रम। तो ये तो हमारा एक सबसे एग्जैक्ट डिस्क्रिप्शन था हायरार्की का। अब अगर हम बात करते हैं पदानुक्रम के आधार की, तो जो नगरीय बस्तियां हैं इनका जो पदानुक्रम है ये मुख्य रूप से नगरों में स्थित कार्यों की संख्या एवं उनकी विविधता पर आधारित है। यानी कि जो भी सिटीज़ हैं, तो देखिए जैसे मैंने पहले डिस्क्रिप्शन में बोला वही बात यहाँ पर है। मुख्य रूप से बस्तियों का पदानुक्रम उसी केंद्रीयता पर आधारित होता है जो बस्तियों के कार्यों से संबंधित है। यानी कि जिन बस्तियों में, जिन नगरीय क्षेत्रों में जैसे कार्य होते हैं उन्हीं से वो संबंधित होती हैं। अब अगर देखें सेंट्रल की बात, या फिर हमारे जो हमारा कोई भी एक बस्ती है, उस बस्ती का जो एक सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर है, तो उससे जो कार्य किया जाएगा वो अपनी प्रकृति एवं स्वभाव के कारण कुछ ही बस्तियों में पाए जाएंगे। यानी कि उस टाइप का जो वर्क होगा वो कुछ ही और बस्तियों में देखने को मिलेगा, अन्यथा वहाँ पर वो देखने को नहीं मिलेगा। अब अगर हम देखें तो जो यह इनके जो वर्क हैं उनको भी हम दो टाइप के जो उनके फीचर्स हैं उस पर हम डिवाइड करते हैं। तो सबसे पहले बस्तियों की जो कार्यों की संख्या है उस पर, साथ ही साथ कार्यों का स्तर, यानी कि जो सेटलमेंट है वहाँ पर कितने कार्य हो रहे हैं। फिर दूसरी बात अगर हम देखें तो कार्यों का स्तर, तो जो नगर आकार में बड़े होते हैं उनके कार्यों की संख्या अधिक होती है, जो छोटे नगर होंगे वहाँ कार्यों की संख्या भी कम होगी। फिर ऐसे ही अगर हम बात करें तो जो उनके कार्यों का स्तर है वो भी कम होगा, तो जिस कारण से उन बस्तियों में पद भी निम्न होता है। तो जहाँ पर जो सिटीज़ बड़ी हैं वहाँ पर नंबर ऑफ वर्क बहुत सारे होंगे, तो उनके अंदर एक बहुत सारी विविधता मिलेगी। और बिल्कुल ऐसे ही जो छोटे सिटीज़ होंगे वहाँ पे लिमिटेड वर्क होंगे और उनके अंदर विविधताएं भी कम देखने को मिलेंगी। अब यहाँ पर हमसे बात की गई है मेथड्स ऑफ डिटर्मिनाइजेशन की। तो जो हमारे मेथड्स हैं डिटरमाइनिंग अर्बन हायरार्की, तो सबसे इम्पॉर्टेंट अगर हम बात करें तो नगरीय बस्तियों के पदानुक्रम को डिसाइड करने के लिए फोर टाइप के मेथड्स हैं। सबसे पहले कार्यों की संख्या एवं विविधता, जिसको हम पीछे देखते चले आ रहे हैं, जो नंबर ऑफ वर्क हैं और साथ ही साथ जो डाइवर्सिफिकेशन है वर्क में, हम उसकी बात करेंगे। फिर कार्यों की केंद्रीयता, यानी कि जो हमारा केंद्र का क्षेत्र है उस जो बस्ती में उसमें कितना ज़्यादा कार्यों की केंद्रीयता देखने को मिलती है। फिर जनसंख्या एवं व्यावसायिक संरचना, यानी कि पॉपुलेशन कितनी है और साथ ही साथ जो हमारा ट्रेड का इंफ्रास्ट्रक्चर है वो कैसा है। साथ अगर हम बात करें फोर्थ मेथड की, तो कार्यों के जो हमारे अगर हम बात करें संख्यात्मक मान से प्राप्त केंद्रीयता सूचकांक, तो अगर हम इन चार मेथड्स को देखें तो ये हमारे चार मेथड्स किसी भी एक क्षेत्र के नगरीय पदानुक्रम के रूप में देखे जाते हैं। तो मैंने एक बात सबसे पहले ब्रीफ कर दी, कार्यों की संख्या एवं विविधता, यानी कि जो नंबर ऑफ वर्क्स होंगे और साथ में उनमें डाइवर्सिफिकेशन। कार्यों की केंद्रीयता, तो अगर हम बात करें कार्यों की केंद्रीयता, यानी कि एक जैसे हमें पर्टिकुलर सिटी में जो हमारी सिटी है उसमें हमें सेंट्रलाइजेशन कितना मिल रहा है देखने को। सेंट्रलाइजेशन का मतलब ये कि जो एक कोर है उसकी कवरेज कितनी है। तो ये बात की गई है हमारे पदानुक्रम की मेथड्स में, हायरार्की के मेथड्स में कि कैसे हम इनको डिटरमाइन कर सकते हैं। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number eight, describe the methods of determining spacing of rural settlement. ग्रामीण अधिवासों के अंतरण को ज्ञात करने की विधियों का वर्णन कीजिए। ये क्वेश्चन हमसे पूछा गया यूपीपीएससी 2015 में। तो अगर हम 2015 में पूछे गए इस क्वेश्चन की बात करें कि जो ये स्पेसिंग है, यानी कि एक हमारा जैसे रूरल सेटलमेंट, फिर एक दूसरा रूरल सेटलमेंट, फिर एक तीसरा रूरल सेटलमेंट, तो जो ये बीच में स्पेस है, यहाँ बात की गई है इसकी, और इसकी हमें क्यों नीड है और हम इसको क्यों स्टडी करते हैं। तो अगर हम इन सारी बातों को डिस्कस करें अपने इस क्वेश्चन में, तो देखिए जो ये स्पेसिंग है, जैसे कि अगर हम स्पेसिंग को देखेंगे तो जितना ज़्यादा रूरल सेटलमेंट में स्पेसिंग ज़्यादा होगी तो जो सेंटर है पूरे सेटलमेंट का, उसमें भी कहीं ना कहीं हमें चेंजेस देखने को मिलेंगे। यानी कि फिर हमें जो सेंटर बनाना पड़ेगा जहाँ से हम सर्विसेज को प्रोवाइड कर पाएँ, तो वो जो सेंटर होगा तो डेफिनेटली हमें कुछ ऐसी प्लेस पे बनाना पड़ेगा जहाँ से ये सेटलमेंट्स को कनेक्टिविटी मिलती चली जाए। इसी चीज़ को हम कैसे डिटरमाइन करेंगे तो वो हमसे पूछा गया है इस क्वेश्चन में। तो जब हम बात करें अपने इस क्वेश्चन की, तो सबसे पहले जो हमारा स्पेसिंग है या फिर अंतरण अगर हम बात करें तो अंतरण के लिए ये कहा गया कि ये हमारा सबसे ज़्यादा अफेक्ट करेगा ट्रांसपोर्ट को, यानी कि जो हमारी स्पेसिंग होगी हम उसी के बिहाफ पे अपने ट्रांसपोर्ट्स को देख सकते हैं। फिर अगर हम बात करें जो हमारी इंफ्रास्ट्रक्चरल फैसिलिटीज़ हैं, तो अगर रूरल जो विलेजेस हैं या सेटलमेंट्स हैं उनमें जो स्पेसिंग होगी उसको हम पहले रीड करें, एनालाइज करें और उस आधार पर हम इंफ्रास्ट्रक्चरल फैसिलिटीज़ को डेवलप करें। जैसे फिर हम बात करें जो सर्विस सेंटर्स हैं यानी कि जो सेवा केंद्र हैं, तो अगर हम इन सबको, ट्रांसपोर्ट को, इंफ्रास्ट्रक्चर को, साथ ही साथ अगर हम बात करें तो जो हमारे सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, इन सारे सिस्टम को जब हम एक ऑर्गेनाइज्ड मैनर में इस्टेब्लिश करेंगे तो इसके लिए हमें सबसे ज़्यादा जो रूरल स्पेसिंग है वो हमें देखना पड़ेगी। और अगर हम इन ट्रांसपोर्ट को साथ ही साथ इंफ्रास्ट्रक्चरल फैसिलिटीज़ की बात करें इन सब में अगर हम इफ़ेक्टिव बनाना चाहते हैं तो हमें रूरल स्पेसिंग को देखना पड़ेगा कि अगर वो ज़्यादा है या कम। तो जो हमारी रूरल स्पेसिंग की बात की गई है, इसको हम अगर देखें तो सबसे पहले हमारे पास जो अफेक्ट आता है तो पहले पे आता है डेंसिटी। जो हमारी रूरल स्पेसिंग है तो ये दो फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करेगी। तो एक हो गया डेंसिटी, और अगर हम बात करें सेकंड की तो जो ये हमारे रूरल सेटलमेंट्स हैं, इन दोनों के बीच जो डिस्टेंस है ये हमें स्पेसिंग के बारे में क्लैरिफाई करेगी या फिर हमें ये बताएगी कि कैसे हमारी सर्विसेज और कैसे हमारे इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट्स होने चाहिए। अब अगर हम इसको एक एग्जांपल से देखें तो जैसे ये कहा जाता है कि जो हमारे इंडिया में जो दो रूरल सेटलमेंट्स हैं या फिर विलेजेस हैं, इनके बीच की जो स्पेसिंग है वो 2.6 किलोमीटर है, यानी कि अप्रॉक्सीमेटली दो रूरल सेटलमेंट्स के बीच की जो दूरी है, यानी कि दो गांवों की जो दूरी है वो 2.6 किलोमीटर है। कहीं-कहीं पर यह बहुत कम भी हो गई है और कहीं-कहीं पर ये ज़्यादा भी हो गई है। तो अगर हम देखें तो जो हमारा गंगा का प्लेन रीजन है, हिमाचल प्रदेश है, उड़ीसा है, तो ये जितना भी रीजन है वहाँ पर जो ये रूरल स्पेसिंग है वो 1.6 किलोमीटर से 2 किलोमीटर के बीच में होती है। अगर हम बात करें इस 2 किलोमीटर से और 3 किलोमीटर की दूरी वाले जो गांव हैं वो किन किन जगहों पे ज़्यादा मिलेंगे, तो उसमें एक पंजाब हमारा, हरियाणा, असम, मेघालय, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटक, ये हमारे वो रीजन्स होंगे जहाँ पे 2 से 3 किलोमीटर के बीच की दूरी दोनों में, दो गांवों में मिलेगी। फिर एक हायर स्पेसिंग वाले, तो वहाँ पर 3 से 4 किलोमीटर के बीच हमें दो गांव मिलेंगे। तो उसमें जो क-, जो हमारे स्टेट्स आएंगे तो आंध्रा, महाराष्ट्र, गुजरात, मणिपुर, राजस्थान। और अगर हम बात करें जो हमारे हिली रीजन्स हैं, वहाँ पर ये हमारी जो रूरल स्पेसिंग है वहाँ पर ये 4 किलोमीटर से भी ज़्यादा देखने को मिलती है, जैसे कि हिमालयन क्षेत्र हो गया कोई, या फिर हमारी स्टेट्स जो हमारे हिमालयन रीजन में है, कोई प्लेट्यू रीजन। तो इन सारे रीजन्स में हम अगर रूरल स्पेसिंग को देखेंगे तो वो 4 से 5 किलोमीटर के बीच में देखने को मिलेगी। तो ये जो रूरल स्पेसिंग है हमें क्यों स्टडी करना पड़ती है, जिससे कि जब कभी भी गवर्नमेंट कोई डेवलपमेंट के प्लान को लेआउट बनाएगी तो वो देखेगी कि हमें कौन सी सेंटर को डेवलप करना होगा जिससे कि वहाँ से जुड़ी जो रूरल बैकग्राउंड है, जो रूरल geography है, उसको हम क्या कर पाएँ, डेवलप कर पाएँ। तो ये जो सारी इन्फॉर्मेशन है ये हमें मिलेगी रूरल स्पेसिंग से। अब अगर रूरल स्पेसिंग की हम बात करें तो रूरल स्पेसिंग में कुछ फैक्टर्स हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो उसमें एक सबसे इम्पॉर्टेंट रोल है सॉइल का, फर्टिलिटी का, साथ ही साथ जो फिजियोग्राफी है उस रीजन की वहाँ पर, साथ ही में देखें अगर तो आने और जाने के जो हमारे प्रोविजंस हैं या फिर कुछ हमारी सर्विसेज, तो ये सारे वो फैक्टर्स हैं जो कि हमारे रूरल स्पेसिंग को कहीं ना कहीं अफेक्ट करते हैं। अगर सर्विसेज वगैरह अच्छी होंगी तो रूरल सेटलमेंट में भी, जैसे हमने देखा कि जो प्लेन रीजन है वहाँ बहुत कम मिलेगा, सर्विसेज वगैरह अच्छी नहीं होंगी तो वहाँ पर हमें रूरल सेटल रूरल स्पेसिंग ज़्यादा मिलेगी। तो ये मैंने एक पूरा लेआउट दिया आपको कि रूरल स्पेसिंग होती क्या है, हम किस तरीके से उसको लिख सकते हैं, बता सकते हैं। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर एट। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखते हैं question number nine, human define human race and mention salient features of zone and strata theory as propounded by Griffith Taylor. मानव प्रजाति को परिभाषित कीजिए तथा ग्रिफिथ टेलर द्वारा प्रतिपादित मंडल एवं कटिबंध सिद्धांत की प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। तो जो ये जोन एंड स्ट्रेटा थ्योरी है ग्रिफिथ टेलर की, अगर मैं सिर्फ एक या दो लाइन में अगर इसको बोलूँ तो सबसे पहले तो ये कि ग्रिफिथ टेलर ये मानता है कि जो ह्यूमन स्पेशीज़ हैं तो ये ह्यूमन स्पेशीज़ का जो ओरिजिन हुआ है वो सेंट्रल एशिया के कैस्पियन और अरल सी का जो रीजन है उसके सराउंडिंग रीजन्स में हुआ। सबसे पहली एक बात उसने ये कही और फिर उसने कहा कि जो प्रजाति, जैसे एक प्रजाति नीग्रिटो, तो नीग्रिटो का ओरिजिन हुआ। अब धीरे-धीरे नीग्रिटो प्रजाति क्या करेगी कि जो उसकी बाद की प्रजाति नई आएगी, तो जो वो नई मानव प्रजाति आएगी वो नीग्रिटो को खदेड़ देगी, यानी कि उसको पुश अप कर देगी और उसको पुश करके उस रीजन से बाहर निकाल देगी। तो ये जो नेग्रिटो है फिर ये किधर मूव करेगा, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के साइड। तो ऐसे ही जब हम नीग्रिटो की बात करते हैं तो नीग्रिटो के बाद उसको वो प्रजाति बाहर कर देगी। अब यहाँ पर नीग्रिटो के बाद जो हमें मिलेगी स्पेशी वो ऑस्ट्रेलाइट देखने को मिलेगी। ऑस्ट्रेलाइट फिर जब उसके फर्दर बाद कोई ह्यूमन स्पेशी आएगी तो वो क्या करेगी, ऑस्ट्रेलाइट को बाहर कर देगी। तो कुछ इस टाइप से उसने अपना प्रिंसिपल दिया कि जो एक प्रजाति बाद में डेवलप होगी वो अपनी पीछे की प्रजाति को खदेड़ देगी किसी और क्षेत्र में। जो ओरिजिन की बात की उन्होंने, तो वो बात जो ओरिजिन की की ह्यूमन स्पेशीज़ की, वो अरल सी और कैस्पियन सी का जो सराउंडिंग रीजन है वहाँ के लिए। तो ये तो मैंने एक बात आपको बोली कि जो ग्रिफिथ टेलर हैं उनकी जोन एंड स्ट्रेटा थ्योरी, यानी कि जो प्रवास कटिबंध सिद्धांत है, ये उसमें उन्होंने सारी बात बताई। अब अगर हम देखें कि ह्यूमन बीइंग की बात करें या फिर हम ह्यूमन किसी भी एक स्पेशी की बात करें, मानव प्रजाति की बात करें, तो मानव प्रजाति जो है उसे मानव वर्ग से है, मतलब मा-, मानव प्रजाति का अभिप्राय उस मानव वर्ग से है जो वंशानुक्रम यानी कि हेरिडिटरी, जिसके अंदर जो बॉडी के जो फीचर्स होंगे उनमें कहीं ना कहीं समानता मिलेगी। फिर जैसे ही उसमें कुछ चेंजेस आने लगेंगे बॉडी के फीचर्स में तो डेफिनेटली वो ह्यूमन स्पेशी फर्दर चेंज हो जाएगी किसी दूसरी स्पेशी में। जैसे कि time to time, region to region जो ह्यूमन स्पेशी हैं उनके अंदर चेंजेस आए हैं। जैसे अगर हम सबसे पहले देखें तो जैसे जो हमारे पहले की जो प्रजातियां थीं उनके सिर लंबे होते थे, फिर उसके बाद में अगर आने वाले समय को गुजार देखा जाए तो जो उनके सर लंबे होते थे वो चेंज हो गए चौड़े में, तो उनकी चौड़ाई बढ़ गई, ब्रेथनेस बढ़ गई। तो ये चीज़ जो चेंजेस हमें देखने को मिलता है ये एक बहुत लंबे समय के बाद देखने को मिलता है। तो जो ह्यू-, जो ग्रिफिथ टेलर हैं उन्होंने इसी बात को समझाया कि मानव प्रजाति है क्या। तो मानव प्रजाति में उन्होंने ये कहा कि जो वंशानुक्रम यानी कि हेरिडिटरी, उनके अंदर जो फीचर्स देखने को मिलते हैं वो सेम मिलेंगे, तो, तो वो एक पर्टिकुलर ह्यूमन स्पेशी होगी, और अगर उसमें चेंजेस आने लगेंगे तो वो कोई दूसरी ह्यूमन स्पेशी डेवलप होगी। फिर एक डेवलप हो जाएगी तो पीछे वालों को क्या करेगी, खदेड़ देगी उस रीजन से। ये सारी बात उन्होंने की अपने इस जो जोन एंड स्ट्रेटा थ्योरी है ग्रिफिथ टेलर की उसमें। तो यहाँ पर मैंने आपको कुछ रीजन्स के बारे में बताया कि एग्जैक्टली उनका क्या कहना था और कैसे उन्होंने कहा कि धीरे-धीरे चेंजेस आते चले गए। तो ये सारी बात अपनी उन्होंने इस थ्योरी में दी है। तो ये अगर हम इसको पूरा ब्रीफली, अब मैं इसको पूरा वर्ड टू वर्ड तो नहीं कह सकता हूँ, लेकिन एग्जैक्टली जो थीम है इनकी थ्योरी का वो मैंने आपको दोनों बातों को यहाँ पर डिस्कस किया। तो देखते हैं next question. Question number 10, what are the factors of international migration of population, explain with examples. अंतर्राष्ट्रीय जनसंख्या प्रव्रजन के क्या कारण हैं, सोदाहरण व्याख्या कीजिए। तो अगर हम बात करें इंटरनेशनल माइग्रेशन या फिर इमिग्रेशन की, तो जब कोई व्यक्ति एक देश से किसी दूसरे देश में जाएगा तो वो इंटरनेशनल माइग्रेशन होगा। अब अगर हम बात करें जो इनके फैक्टर्स हैं, तो इनके फैक्टर्स ये एक बहुत कॉमन क्वेश्चन है और एक बिल्कुल ऐसा है कि जो हमें हमारे आम जीवन से जुड़ा है और मैक्सिमम चीज़ों को हम इनको जानते हैं। तो अगर हम देखें तो जो इनके सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं, तो उसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर जो माना गया है फिजिकल फैक्टर, यानी कि भौतिक कारक। अब अगर हम भौतिक कारक की बात करें, जैसे कि किसी भी एक पर्टिकुलर रीजन की कोई geography है, उस रीजन में अर्थक्वेक्स आते हैं, फ्लड्स आते हैं या फिर वॉल्केनिज्म देखने को मिलता है, तो जब ये सारे फैक्टर्स हमें वहाँ पर उस रीजन में एक्टिव मिलेंगे तो जो वहाँ की पॉपुलेशन है वो सोचेगी कि यहाँ पर तो लाइफ काफ़ी टफ हो रही है और अर्निंग भी नहीं हो पा रही है अपने सर्वाइवल के लिए, तो वहाँ से पॉपुलेशन मूव कर जाएगी। अब अगर हम बात करें एक्सप्लेन विद एग्जाम्पल्स की, तो देखिए एग्जाम्पल में सबसे अच्छा एक एग्जाम्पल हम ये दे सकते हैं कि जो हमारा मेडिटेरेनियन सी का रीजन है वहाँ पर सिसिली आइलैंड है। वहीं पर अगर हम देखें तो नॉर्थ अमेरिका में हवाई आइलैंड्स हैं, तो वहाँ पर वॉल्केनिज्म वगैरह होता रहता है, तो वहाँ से जो पॉपुलेशन है वो मूव कर गई दूसरी कंट्रीज़ में। तो ये एक सबसे बड़ा हमें फिजिकल जो फैक्टर है देखने को मिलता है इन रीजन्स में। नेक्स्ट की बात करें अगर तो सेकंड फैक्टर को, तो उसमें एक नाम आएगा सबसे important economic factors. Economic factors यानी कि आर्थिक कारक। अब अगर आर्थिक कारक की बात करें तो जैसे कोई एक पर्टिकुलर कंट्री है तो वो गरीब है अपने आप में, वहाँ पर जो पर कैपिटा इनकम है वो भी बहुत कम है, तो जो वहाँ की ह्यूमन पॉपुलेशन है वो क्या करेगी, हायर पर कैपिटा इनकम वाली कंट्रीज़ में मूव करेगी, जिससे कि उसकी अर्निंग भी बढ़ सके और जो इकोनॉमिक लेवल है वो भी उनका बढ़ जाए। तो जैसे अगर हम देखें जो पॉपुलेशन की बात अगर हम करते हैं तो जैसे वेस्टर्न यूरोप का रीजन है, तो वेस्टर्न यूरोप में किसी समय पे जैसे कि अगर हम देखें यूके का रीजन है, तो इन्होंने क्या किया, जो अपने कॉलोनियलिज्म के मीन्स से इन्होंने अपना एक्सपेंशन किया अलग-अलग कंट्रीज़ में, तो बहुत सारी जो वहाँ की जनसंख्या थी जिनका पर कैपिटा इनकम काफ़ी कम था वो वहाँ से मूव कर गए और वो कुछ नई कंट्रीज़ जहाँ पर उपनिवेशवाद में जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने अपनी कॉलोनियों को इस्टेब्लिश कर रखा था, तो ये वहाँ की बात करते हैं। तो ये हमें एक इकोनॉमिकल फैक्टर मिलता है। इसको हम दोनों तरह से देख सकते हैं। हम ऐसे भी बता सकते हैं कि कोई व्यक्ति को ये लगेगा कि हमारे देश में उतनी अर्निंग नहीं हो रही है, किसी दूसरे देश में चला जाएगा। और अगर हम कंट्री के पर्सपेक्टिव से लेंगे तो एक कंट्री क्या करेगी, अपना दूसरी कंट्रीज़ के अंदर कॉलोनीज़ को स्टैब्लिश करेगी और वहाँ की जो लोअर क्लास पॉपुलेशन होगी उसे वो वहाँ पर मूव करा देगी। थर्ड अगर हम बात करते हैं थर्ड फैक्टर की, तो सोशियो कल्चरल फैक्टर्स। अब सोशियो कल्चरल यानी कि सामाजिक आर्थिक, सामाजिक सांस्कृतिक कारक। अब अगर सामाजिक सांस्कृतिक कारक को अगर हम देखें तो जैसे बहुत सारी जो पॉपुलेशन है वो हमारा मूव कर गई, जो हमारी बुद्धिस्ट की पॉपुलेशन है तो वो हमें कहाँ पर देखने को मूव करते हुए दिखती है, थाईलैंड में, कहाँ पर, म्यांमार में। बिल्कुल ऐसे ही अगर हम देखें जो पार्टीशन हुआ हमारी कंट्री का, तो बहुत सारी पॉपुलेशन जो हिंदू पॉपुलेशन थी वो पाकिस्तान वाले रीजन को छोड़ के हमारी कंट्री, हमारी कंट्री में यानी कि अपनी कंट्री में आ गई। तो ये जो हमें माइग्रेशन देखने को मिलता है ये सोशियो कल्चरल एस्पेक्ट से। अब ऐसे ही बहुत सारा, जैसे कि यहाँ पर जो बुद्धिस्ट सेक्ट्स हैं, तो जो ये बुद्धिज़्म को मानने वाले लोग हैं उनको ये लगेगा कि इंडिया में बहुत कम लोग हैं बुद्धिज़्म को फॉलो करने वाले, तो वो क्या करेंगे, वो सोचेंगे कि हम अपने म्यांमार चले जाते हैं, हम थाईलैंड की तरफ चले जाते हैं, जाकि उनको वहाँ पर अपना रिलीजन भी मिल जाएगा और एटमॉस्फेयर भी सबको एक सा मिल जाएगा। तो ये एक सोशियो कल्चरल फैक्टर होगा। फिर अगर हम बात करें सोशियो कल्चरल के अलावा अगर हम देखें तो उसमें एक सबसे इम्पॉर्टेंट जो फैक्टर हमें देखने को मिलेगा वो पॉलिटिकल फैक्टर मिलेगा। अब पॉलिटिकल फैक्टर से कुछ ऐसे, जैसे कि हमारी कंट्री है, सपोज़ करें भूटान हमारे साथ इंक्लूड हो जाता है कुछ सालों में, तो अगर भूटान हमारे साथ इंक्लूड हो जाएगा तो बहुत सारी जो पॉपुलेशन है सिक्किम वगैरह की, वो सोचेगी कि अब हम भूटान भी जा सकते हैं, तो वहाँ पर भी पब्लिक क्या कर सकती है, मूव कर सकती है। तो ये भी एक बहुत बड़ा पॉलिटिकल फैक्टर भी हमारा फैक्टर बन के आता है इंटरनेशनल माइग्रेशन का। और अगर हम लास्ट की बात करें तो वो एक, जिसे अगर हम hindi में कहें तो जनसांख्यिकी घटक यानी कि डेमोग्राफिक फैक्टर्स, जिसमें हमें ये देखने को मिलेगा कि जो आयु वर्ग के लोग हैं, जो हमारा जो हमारा डेमोग्राफिक फैक्टर है, यानी कि अगर हम बात करेंगे तो जनसांख्यिकी घटकों पर, यह भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है हमारा इंटरनेशनल माइग्रेशन। अब जैसे सपोज़ करें किसी भी एक रीजन के अंदर पॉपुलेशन काफ़ी बढ़ गई, तो वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट वगैरह की क्राइसिस होने लगी, तो जो वहाँ पर एक न्यू एज ग्रुप के जो चिल्ड्रंस यानी कि ये कहा जाए कि वयस्क हैं, तो वो सब हमें तेज़ी से माइग्रेट करते हुए दिखेंगे दूसरी कंट्रीज़ में। तो जो पॉपुलेशन है अपने आप में, यह भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है इंटरनेशनल माइग्रेशन का। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर टेन। तो देखते हैं next question. Question number eleven, explain the main types of rural settlements with example. ग्रामीण बस्तियों के प्रमुख प्रकारों को सोदाहरण बताइए। ये क्वेश्चन हमसे यूपीपीएससी 2016 में पूछा गया। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं रूरल सेटलमेंट्स, तो रूरल सेटलमेंट्स जैसे कोई एक पर्टिकुलर सेटलमेंट है, यहाँ पर खूब सारी फैमिलीज़ रह रही हैं। अब जो ये फैमिलीज़ रहेंगी तो इनका क्या मेनली वर्क होगा, एग्रीकल्चर।
एग्रीकल्चर की जो प्रोड्यूस है उसको कलेक्ट करना, जो इनके पास लाइव स्टॉक है, जो पशु हैं इनके, उनके लिए चारा इकट्ठा करना, फॉडर, खनन अगर कहीं रीजन में होगा तो माइनिंग करना, आसपास की जो वाटर बॉडीज़ हैं वहाँ से फिशरीज़ को कलेक्ट करना या फिर मत्स्य पालन करना, या फिर कोई तालाब बनाया तो उसमें मछलियों का पालन करना। तो अगर कुछ हमें मेनली ऐसे एग्रीकल्चर मतलब ऐसे वर्क हमें किसी भी एक सेटलमेंट में देखने को मिलेंगे तो मेनली वह रूरल सेटलमेंट होगा। तो ये तो रूरल सेटलमेंट। अब अगर हमसे बात की गई है कि हमें इनके टाइप्स बताने हैं, तो जो इनके मेन टाइप्स हैं उसमें सबसे इंपॉर्टेंट नाम जो आते हैं वो चार नाम आते हैं। एक क्लस्टर्ड आता है, एक सेमी क्लस्टर्ड आता है, एक डिस्पर्स्ड आता है और एक हमारा हैमलेट आता है। तो अगर हम इन चारों की बात करें तो जो हमारा परिक्षिप्त है यानी कि क्लस्टर्ड, क्लस्टर्ड में हम ये कह सकते हैं कि जो हमारे सेटलमेंट होगा वो एक क्लस्टर के रूप में होगा। जो फैमिलीज़ वगैरह होंगी वो आसपास के रीजन में एक रह रही होंगी एक क्लस्टर के टाइप में, जैसे कि ये एक पूरा कोई पर्टिकुलर लैंड रीजन है तो यहाँ पर ये उनका एग्रीकल्चरल लैंड्स होंगे और एक क्लस्टर बना के रह रहे होंगे, तो ये परिक्षिप्त बस्तियाँ होंगी। साथ ही साथ अगर हम बात करें तो कुछ डिस्पर्स्ड होंगी, यानी कि निश्चित की बात की गई है, जैसे कि कोई एक पर्टिकुलर लैंड रीजन है तो यहाँ पर तो हमें सेटलमेंट जो देखने को मिलता है वो बड़ा डेंस मिलता है। अब साथ ही साथ यहाँ से हो सकता है किसी भी एक सोशियो कल्चरल रीजन से एक पर्टिकुलर यहाँ पर क्लस्टर डेवलप हो जाएगा, तो इसको हम डिस्पर्स कहेंगे, यानी कि है इसी का पार्ट पर वो डिस्पर्स्ड हो गया। बिल्कुल ऐसे ही अगर हम देखेंगे तो सेमी क्लस्टर्ड, सेमी क्लस्टर्ड का मतलब ये होगा कि वो अर्ध अर्ध संहत बस्तियाँ, इनका नाम वैसे दिया जाता है, और इनके बारे में ये कहा जाता है कि ये मेनली जो हमें मिलेंगी इंडिया में तो उनके लिए हम ये कह सकते हैं जैसे कि यमुना रिवर है, साथ ही साथ जो यमुना रिवर का जो हमारा रेवाइन बेडलैंड्स हैं, रेवाइन यानी कि खड्ड बीहड़ वाले हैं वहाँ पर, राजस्थान के जो हमारे डेजर्टिक रीजन्स हैं वहाँ पर, या फिर मध्य प्रदेश के जो हमारे कुछ माउंटेनियस रीजन्स हैं वहाँ पर। तो ये हमारे कुछ टाइप थे। ऐसे ही एक बात होती है हैमलेट की या फिर हम पुरवा की अगर हम बात करें तो यह भी एक पर्टिकुलर एक बिग जो सेटलमेंट है उसी का एक छोटा पार्ट टाइप का डेवलप हुआ होता है, और इसको जो उन्होंने नाम दिया है वो हैमलेट के तौर पे नाम दिया है। और यहाँ पर इसके रूप में हम ये कह सकते हैं कि जो एक औसत है, एवरेज है, तो कोई पर्टिकुलर सेटलमेंट, उस सेटलमेंट में करीब पाँच दस छोटी-छोटी हमारे एक हैमलेट्स मिलते हैं, जो कंसंट्रेशन है उसी को वो पुरवा कहते हैं। और एक पर्टिकुलर, जैसे कि ये एक पूरा हमारा पार्ट हो गया, तो इसमें ये छोटे-छोटे से क्लस्टर टाइप के हमें मिलेंगे। तो यह जो चीज़ है इसको हम जानते हैं हैमलेट के नाम से, यानी कि ये है एक ही सेटलमेंट पर उसके छोटे-छोटे पार्ट हैं। तो ये हमारा टोटल टाइप्स जो हमारा रूरल सेटलमेंट्स हैं उनकी कुछ हमने बात की यहाँ पे। तो देखते हैं next question. Question number 12, give an account of morphology of rural settlements in the middle Ganga plain of India. Bharat के मध्य गंगा मैदान में ग्रामीण अधिवासों की आकारिकी का वर्णन कीजिए। तो अगर हम बात करें तो जैसे हमारी रिवर गंगा, तो ये अपर कोर्स, मिडिल कोर्स और लोअर कोर्स। तो मिडिल कोर्स की जब हम बात करते हैं तो नियर अबाउट जो हमारी रिवर गंगा उत्तराखंड से यूपी में एंटर करती है, तो वहाँ का जो कोर्स है उसको लगभग मिडिल गंगा प्लेन के नाम से हम कह सकते हैं, जो वहाँ से बनना शुरू होगा। और ये जो मिडिल गंगा प्लेन है ये हमारा अप्रॉक्स, हम इसको अगर हम देखें तो यूपी का मैक्सिमम जो रीजन है वो हमारा upper lower middle, sorry upper middle and lower. तो लोअर वाला जो हमारा गंगा का रीजन है वो मेनली कंप्राइज करता है बिहार और बंगाल। अब अगर हम मिडिल की बात करते हैं तो हमारा यूपी वेस्ट का रीजन और साथ ही साथ यूपी ईस्ट का रीजन मिडिल गंगा में। तो इस मिडिल गंगा के रीजन में जो हमारा सेटलमेंट्स का पैटर्न है और उसकी जो मॉर्फोलॉजी है वो हमें यहाँ पर बतानी है। तो अगर हम बात करें इस क्वेश्चन में तो देखिए जो सबसे पहले की बात करें, अगर यहाँ पर जो हमारे सेटलमेंट्स मिलते हैं उनको हम देखते हैं सेटलमेंट्स को सोशल पर्सपेक्टिव से, यानी कि जो भी हमें सेटलमेंट यहाँ पर मिले उन सेटलमेंट्स में कहीं ना कहीं जो हमारी सोसाइटी का स्ट्रक्चर है उसके अकॉर्डिंग या उसका इम्पैक्ट हमें इन सेटलमेंट्स में मिलता है। जैसे कि कोई भी एक सेटलमेंट है उसका पर्टिकुलर मेन जो वर्किंग रीजन है, यानी कि जहाँ से उसमें सबसे इम्पोर्टेंट वर्क वगैरह हो रहे होंगे, जैसे कुछ शॉप्स वगैरह होंगी, वहीं पर कुछ बनियों की दुकानें होंगी, वहीं पर कुछ हमें ऐसा कहा जा सकता है कि जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट ट्रेड हैं वो हमें उसी रीजन से मिलेगा। तो जो ये इम्पोर्टेंट सेंटर या प्लेस होगी किसी भी सेटलमेंट की, तो वहाँ पे हायर क्लास रह रहा होगा।
और इन सेटलमेंट से जितना हम आगे की तरफ जाएंगे तो वहाँ पर हमें उतने ही लोअर क्लास पीपल मिलते चले जाएंगे। तो ऐसा हमें स्ट्रक्चर में देखने को मिलता है। तो जो हमारा जो गंगा का प्लेन रीजन है और वो भी मिडिल गंगा का रीजन, तो वहाँ पर हमें कुछ इस टाइप से सारी की सारी सेटलमेंट्स की जो एक स्ट्रक्चर है वो देखने को मिलती है। अब हम इस क्वेश्चन को ऐसे ही लिखते चले जा सकते हैं, जहाँ पर पहले तो हम एक पूरा मिडिल गंगा प्लेन कहाँ से कहाँ तक कंप्राइज करता है उसको बोलेंगे, फिर कैसे हमें स्ट्रक्चर किस बेसिस पे उन सेटलमेंट्स में बना दिखता है। तो इन सारी इंफॉर्मेशन को हम अपने इस क्वेश्चन के आंसर में देते हुए फर्दर प्रोसीड कर सकते हैं। तो देखते हैं next question. Question number 13, discuss the urbanisation and urban policy of India. Bharat के नगरीयकरण एवं नगरीय नीति की विवेचना कीजिए। बिल्कुल लेटेस्ट क्वेश्चन है ये हमारा जो UPPSC 2017 में पूछा गया। तो अगर हम देखें अर्बनाइजेशन, अर्बनाइजेशन को हम पीछे भी कई सारे questions में बार-बार डिफाइन करते हुए आ रहे हैं, तो हम वहीं पर अर्बनाइजेशन को डिफाइन करेंगे। अब अगर हम बात करें अर्बन पॉलिसी की, तो देखिए जो अर्बन पॉलिसी है, अगर मैं इसके कुछ पास्ट की बात करूं तो जो हमारी सेकंड फाइव ईयर प्लान है, इस दूसरी पंचवर्षीय योजना में सबसे पहली बार हमारे अर्बन पॉलिसी की बात की गई थी और उसमें यह कहा गया कि जो हमारी जो इंडस्ट्रीज़ हैं उनका भी डेवलपमेंट हो, और जैसे जैसे इंडस्ट्रीज़ का डेवलप हो, डेवलपमेंट हो, उसी के साथ साथ क्योंकि जो इंडस्ट्रियल रीजन्स हैं वो मेनली हमारे अर्बन रीजन्स में हैं, तो अर्बन रीजन्स के भी डेवलपमेंट हमें करने होंगे। और जैसे जैसे हम अर्बन रीजन्स को डेवलप करेंगे उन्हीं के पैरेलल तो हम ये कह सकते हैं कि जो हमारे इंडस्ट्रियल रीजन्स हैं उनकी इकोनॉमिकल ग्रोथ हमें बढ़ती हुई दिखेगी, फिर डिक्लाइन होता हुआ हमें अफेक्ट नहीं मिलेगा। जैसा हमने पीछे भी देखा था कि काउंटर अर्बनाइजेशंस की प्रॉब्लम आ जाती हैं, तो उस टाइप की कोई प्रॉब्लम्स फिर हमें देखने को नहीं मिलेंगी। तो ऐसा कुछ अर्बन पॉलिसी के हमारे पास्ट में देखा गया। फिर 1985 की बात अगर हम करें तो वहाँ पर भी एक हमारे लिए नई अर्बन पॉलिसी डिज़ाइन की गई। तो जो 1985, तो वहाँ पर एक जैम्स का डेवलपमेंट हुआ, फिर स्पस का डेवलपमेंट हुआ, फिर साथ ही साथ ये बात कहा गया कि जो हमारा ये अर्बन पॉलिसी है, इस अर्बन पॉलिसी में जो इंफ्रास्ट्रक्चरल फैसिलिटीज़ हैं उनका डेवलपमेंट किया जाएगा। फिर साथ ही साथ जो रीजनल प्लानिंग होगी उसको हम जोड़ेंगे अपने सिटी प्लानिंग से। तो ये बात की गई हमारे 1985 में, जो हमारी एक न्यू हमारी अर्बन पॉलिसी लेके आई। फिर अगर हम अपनी लेटेस्ट अर्बन पॉलिसी की तरफ चलें तो जो यहाँ पर हम लेटेस्ट अर्बन पॉलिसी की बात करेंगे तो इसमें सबसे पहले तो ये कि जो हमारे कॉम्प्लेक्स लॉज हैं उनको हम क्या करें, इजी बनाएं। तो एक तो यहाँ पर सबसे मेन इम्पॉर्टेंट जो हमारी पॉलिसी में एक फैक्टर लिया गया। फिर साथ ही साथ जो हमारा लैंड रीजन, जो हमारा लैंड है अर्बन रीजन्स में, तो वहाँ पर हमें ये देखने को मिलता है कि उनका जो रेंट होगा वो रेंट बहुत हाई ना हो, जिससे कि जो हमारा कोई थोड़ा लोअर क्लास का या फिर ये कहा जाए कि लो इनकम ग्रुप का कोई पीपल है तो वो उसको ईजीली अटेन कर सके और उससे फिर वो कुछ अपने बिजनेसेस को कर सके। फिर एक और बात अगर हम करें तो जो हमारा स्लम एरिया है उस स्लम एरिया को भी हमें क्या करना होगा, कम करना होगा। तो जो हमारी हाउसिंग है डेवलपमेंट उनको भी हमें तेज़ी से करना होगा। फिर साथ ही साथ जो हमारे अर्बन रीजन्स हैं उस अर्बन रीजन में हमें इन्वेस्टमेंट को भी अट्रैक्ट करना होगा, क्योंकि जो इन्वेस्टमेंट्स होंगी वही उस पर्टिकुलर अर्बन रीजन को अच्छे से डेवलप करने में मदद करेगी। तो ये सब हमारे फैक्टर्स हैं जो हमारी सबसे लेटेस्ट अर्बन पॉलिसी है उसमें। पर जब हम बात करते हैं 2017 में तो उस टाइम तक ये नई पॉलिसी को फ्रेम कर लिया गया था। तो आप ऐसे उसके जो लेटेस्ट फैक्टर्स थे उनको हम डाल सकते हैं। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 14। तो question number 14, explain the major patterns of rural settlement of Ganga plain. Ganga के मैदान के ग्रामीण अधिवासों के प्रमुख प्रतिरूप की व्याख्या कीजिए। यूपीपीएससी 2017, देखिए मैंने पीछे भी एक क्वेश्चन आपसे डिस्कस किया था, तो वो सेम वही क्वेश्चन को थोड़ा सा ब्रीफ करके आपसे यहाँ पर पूछा गया। वहाँ पर मिडिल गंगा प्लेन की बात की गई थी, यहाँ पर गंगा प्लेन की बात की गई थी। तो आपको लोअर गंगा प्लेन में भी बताना होगा, मिडिल गंगा प्लेन में भी और अपर गंगा प्लेन में भी। तो आप जो अपर गंगा प्लेन का जो रीजन है जो हमारा वेस्टर्न यूपी से स्टार्ट होगा और लगभग अवध रीजन तक, तो यहाँ तक हम कह सकते हैं कि जो ये हमारा अपर गंगा प्लेन, फिर मिडिल गंगा प्लेन और फिर लोअर गंगा प्लेन। तो यहाँ पर हम उनके पूरे पैटर्न्स को डिस्क्राइब कर सकते हैं कि कैसे कैसे उनका एक सेंटर डेवलप हुआ है, कैसे हैमलेट्स मिलते हैं, कैसे क्लस्टर फॉर्म में मिलते हैं, कहाँ पर किस टाइप की हमें सेटलमेंट देखने को मिलती। तो ये सारी चीज़ें हम डिस्कस कर सकते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 14 में। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
Question number 15, explain the qualitative and quantitative methods of delineation of the sphere of urban influence. नगरीय प्रभाव के दायरे के सीमांकन की गुणात्मक तथा मात्रात्मक विधियों की व्याख्या कीजिए। बहुत अच्छा क्वेश्चन है जो हमसे ये upsc 2014 में पूछा गया था। तो जो ये क्वेश्चन है इसमें हम सबसे पहले तो ये जानें स्फीयर ऑफ अर्बन इन्फ्लुएंस है क्या। तो जैसे इसे हम जानते हैं एक सबसे कॉमन नेम उमलैंड से, यह सिटी रीजन भी कहलाएगा और इसको कैचमेंट एरिया भी कहेंगे। कैचमेंट एरिया इसलिए कैच करने वाला यानी कि पकड़ने वाला, जहाँ तक इसका इन्फ्लुएंस होगा वहाँ तक के सेटलमेंट्स इस रीजन से जुड़े होंगे। तो ये सब हमारे स्फीयर ऑफ अर्बन इन्फ्लुएंस के अंतर्गत आएँगे। अब अगर हम देखें जैसे कोई एक हमारी सिटी है, इस सिटी में बहुत सारी सर्विसेज हैं, जैसे हॉस्पिटल्स हैं, स्पेशलाइज्ड डॉक्टर्स हैं, गुड्स एंड सर्विसेज हैं जो यहाँ से प्रोवाइड की जाती हैं। अब इनका ये कहना है कि जो ये हमारा पर्टिकुलर रीजन होगा, इस रीजन से जो सर्विसेज दी जा रही हैं वो कितने दूर तक जो सेटलमेंट्स हैं वो इसको अटेन कर रहे हैं, तो वही रीजन जो होगा वो रीजन ऑफ इन्फ्लुएंस कहलाएगा या फिर स्फीयर ऑफ अर्बन इन्फ्लुएंस कहलाएगा। तो जहाँ तक वो सर्विसेज जा पाएंगी। अब इसके लिए जो कनेक्टिविटी है वो भी इन रीजन को अच्छी होगी, इसीलिए जो यहाँ पे सेटलमेंट्स में जो पॉपुलेशन है वो यहाँ पर आके इजीली इन सर्विसेज को अटेन कर पाएगी। अब अगर हम देखें जैसे जैसे जो हमारा सिटी है इसका जो हमारा इन्फ्लुएंस होगा ये धीरे-धीरे कम होता जाएगा जब इसका डिस्टेंस उस सेटलमेंट से बढ़ता जाएगा। यानी कि जो सेटलमेंट यहाँ पर है वहाँ पर इस सिटी का इन्फ्लुएंस कम हो जाएगा, क्योंकि मे बी पॉसिबल इस सेटलमेंट से करीब में कोई दूसरा सिटी होगा। तो ये जो स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस है ये हम ये कह सकते हैं कि जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ता जाएगा वैसे वैसे यहाँ पर हमें ये देखने को मिलेगा कि जो स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस है वो स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस का इम्पैक्ट कम होता जाएगा। तो यही बात सबसे पहले हमारे स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस में देखने को मिली। अब अगर हम देखें कि जो हमारा डिस्टेंस का रिलेशन है स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस का, वो देखा हमने। अब अगर हम देखें कि जो हमारी geography है वो कैसे इम्पैक्ट डालेगी स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस पे। अगर कोई प्लेन रीजन है तो वहाँ पर कनेक्टिविटी अच्छी होगी तो डेफिनेटली वहाँ पर स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस जो होगा वो ज़्यादा होगा।
अब जो हमसे बात की गई है, जो हमसे पूछा गया है डीलीनिएशन, यानी कि सीमांकन की बात की गई है, तो वैसे तो कोई इसका एक पर्टिकुलर प्रिंसिपल नहीं है जहाँ पर हम डिलीनिएट कर पाएँ स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस को, लेकिन फिर भी बहुत सारी ऐसी सर्विसेज हैं जिनके ऊपर इसका इन्फ्लुएंस पड़ता है। जैसे कि डिमांड क्या है, परचेज पावर क्या है, ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटीज़ क्या हैं, इनकम क्या है और अफेक्ट क्या है। तो ये सारी की सारी जो हमारी फैक्टर्स हैं ये कहीं ना कहीं हमें डीलीनिएट करने में मदद करते हैं। अब डीलीनिएट में ये जैसे कि किसी एक पर्टिकुलर सिटी पे सर्विसेज जो हैं वो बहुत हायर लेवल की प्रोवाइड की जाती हैं, तो डेफिनेटली जो सराउंडिंग रीजन होगा उसका जो इम्पैक्ट होगा वो काफ़ी दूर तक होगा उस सिटी का। जैसे कि आप अगर देखें तो कोई एक रूरल एरिया है, तो विलेज है, उस विलेज को सर्विस उसके बराबर की कोई छोटी सी टाउन एरिया से मिल सकती है, पर उस टाउन एरिया का कुछ लिमिटेशन है जहाँ तक वो सर्विस नहीं दे पाएगा। उस टाउन एरिया से फिर आप किसी एक पर्टिकुलर यानी कि ब्लॉक लेवल सिटी तक आते हैं, फिर वहाँ से आप बढ़ेंगे तो आप एक किसी डिस्ट्रिक्ट लेवल तक आएंगे, फिर डिस्ट्रिक्ट से आप एक किसी म्यूनसिपैलिटी तक आएंगे और म्यूनसिपैलिटी से फिर आप स्टेट कैपिटल तक आएंगे और फिर वहाँ से नेशनल कैपिटल तक आएंगे। तो आप देखें जो नेशनल कैपिटल का इन्फ्लुएंस है वो सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगा और जो रूरल विलेज के बराबर की सिटी है उसका इन्फ्लुएंस एक बहुत कम रीजन में देखने को मिलेगा। तो ये जो डिपेंड करेंगी चीज़ें, अब जैसे कि किसी पर्टिकुलर रूरल एरिया में कुछ एक ऐसे इक्विपमेंट की डिमांड आ जाती है जो उसको सराउंडिंग रीजन में नहीं मिलेगा, तो वो मैक्सिमम चांसेस में यही करेगा कि वो स्टेट कैपिटल मूव करेगा और आइदर नेशनल कैपिटल रीच कर, अप्रोच करेगा, क्योंकि वहीं से उसकी डिमांड फुलफिल हो सकती है। तो ऐसे कुछ फैक्टर्स को माना गया है डिलीनिएशन में मदद करते हैं। फिर अगर हम देखें ज्योग्राफिकल फैक्टर, जैसे कि कोई टेरेन रीजन है, दूर दराज का क्षेत्र है, कोई पर्वतीय क्षेत्र है, तो वहाँ का इन्फ्लुएंस अलग होगा। तो ये हमारे कुछ फैक्टर्स थे जिससे कि हमारा स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस का डिलीनिएशन होता है। अब अगर हम बात करें क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव मेथड्स की, तो देखिए क्वालिटेटिव, क्वालिटेटिव का मतलब होगा गुणात्मक। अब गुणात्मक ये कि किसी भी एक शहर में अच्छे अपॉर्चुनिटीज़ हैं एम्प्लॉयमेंट की, तो डेफिनेटली उसका स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस ज़्यादा होगा। अगर वो सेवाएं अपने उस सिटी में बहुत अच्छी दे रहा है, स्वास्थ्य सेवाएं, शिक्षा की सेवाएं, तो बहुत बहुत दूर से उस लोग उस पर्टिकुलर क्षेत्र में आएंगे। ऐसे ही कुछ बिजली का सामान लेने के लिए, हॉस्पिटल्स के लिए, तो ये सारी की सारी सेवाएं जिस शहर में बहुत अच्छी होंगी तो वहाँ का इन्फ्लुएंस और ज़्यादा होगा। अब जैसे कि आप देखें कोटा, तो कोटा के बारे में ये कहा जाता है कि जो मेडिकल एंट्रेंस के स्टूडेंट्स हैं वो मैक्सिमम preparation करने उस रीजन में जाते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ का जो कोटा का स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस है वो एक क्वालिटेटिव है और ऐसा माना जाता है कि जो मैक्सिमम डॉक्टर्स हैं वो हमारे कहाँ से प्रोड्यूस होते हैं? कोटा से। तो स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस इसको डिलीनिएशन में फैक्टर और कैसे वर्क करता है। ऐसे ही अगर हम बात करें तो हमसे एक बात किया गया है क्वांटिटेटिव यानी कि परिमाणात्मक। अब परिमाणात्मक में एक सबसे इंपॉर्टेंट नाम आता है, 1931 में रैले ने इसको डेवलप किया था। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट ये कहा जाए कि ह्यूमन ज्योग्राफर जिन्होंने इसको इस्टेब्लिश किया, एक रिलेशन दिया, और इन्होंने जो रिलेशन दिया तो इन्होंने दो टाइप का दिया कि जो भी कोई सिटी होगी उस सिटी का दो बातों पे डिफरेंस होगा, उसके इन्फ्लुएंस पे दो बातों पर वो डिपेंड करेगी, एक तो पॉपुलेशन पे और दूसरा डिस्टेंस के ऊपर। अब जैसे कि जो कोई एक छोटा सा यहाँ पर अगर हम देखें इसको एक एग्जाम्पल में, जैसे ये एक पर्टिकुलर हमारा सिटी है, इस सिटी से एक पर्टिकुलर रीजन पाँच किलोमीटर दूर है पर यहाँ पर सौ लोग रहते हैं। एक पर्टिकुलर रीजन बीस किलोमीटर दूर है पर यहाँ पर पाँच सौ लोग रहते हैं। तो ये जो रिलेशन है इन 500 का और इन 100 लोगों का इस सिटी के साथ, तो जो ये डेवलप किया ये रैले ने किया और उन्होंने बताया जो अपना प्रिंसिपल दिया रिटेल ट्रेड ग्रेविटेशनल प्रिंसिपल, जहाँ पर उन्होंने कहा कि जो ये इंटरमीडिएटरी सिटी होगी इसका इन्फ्लुएंस इन दोनों सिटीज़ के ऊपर कैसे पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें हम अपने इस क्वेश्चन के ब्रीफ में यहाँ दे सकते हैं। चलते हैं एक सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर ह्यूमन geography में, जो बार बार कहीं ना कहीं हमसे किसी ना किसी एग्जाम में ज़रूर पूछा गया है, यूपीएससी, bpsc और यूपीएससी में। तो अगर हम देखें इन्हीं तीन एग्ज़ाम्स का हम मैक्सिमम analysis कर रहे हैं और इन्हीं के हम questions को बार-बार डिस्क्राइब कर रहे हैं टॉपिक टू टॉपिक। और जैसा कि मैं आपसे कहता आ रहा हूं कि जो भी हमारी ये सीरीज़ है, आप इसमें फर्दर जो भी डेवलपमेंट्स चाहते हैं आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, हम उसके ऊपर ज़रूर वर्क करेंगे। ठीक है, तो देखते हैं question number 16, Marx view on population is more humanistic, comment. जनसंख्या पर मार्क्स का विचार अधिक मानवीय है, टिप्पणी कीजिए। ये क्वेश्चन हमसे पूछा गया यूपीएससी 2015। अब अगर मैं बात करता हूं तो सबसे पहले हम बात करते हैं कार्ल मार्क्स की। तो जो कार्ल मार्क्स हैं इन्होंने अपना एक प्रिंसिपल दिया और इन्होंने जो बात की तो इन्होंने ये कहा कि जैसे किसी भी एक रीजन में जो रिसोर्सेज हैं, तो वो जो रिसोर्सेज हैं इनका कुछ प्रोडक्शन होगा, इनसे कुछ, और जो ये प्रोडक्शन होगा उस प्रोडक्शन पे जो यहाँ पर सोसाइटी है वो डिपेंड करेगी। जो यहाँ के रिसोर्सेज हैं उसमें एग्रीकल्चर, फैमिलीज़ भी इन्वॉल्व होंगी, इंडस्ट्रियल फैमिलीज़ भी इन्वॉल्व होंगी। अब इनका ये कहना था कि जब यहाँ पर कैपिटलिस्ट आ जाएंगे तो वो बार-बार क्या करेंगे, मुनाफा कमाने की सोचेंगे, और जब वो मुनाफा कमाने की सोचेंगे तो उनका सिर्फ एक ही इंटेंशन होगा, ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट को अर्न करना। जो दूसरी ओर बात करें तो जो हमारे ऐसे लेबरर्स और वर्कर्स हैं जो इसमें वर्क कर रहे होंगे एग्रीकल्चरल फील्ड्स में, इंडस्ट्रियल फील्ड्स में, तो उनका सिर्फ एक ही इंटेंशन होगा कि उनको सिर्फ उनकी वेजेस ही मिल रही होंगी। अब जब उनकी वेजेस उन्हें मिलेंगी तो उस वेजेस के ऊपर ही उनको रिलाय रहना पड़ेगा। तो वो क्या सोचेंगे, अपनी फैमिलीज़ के साइज़ को बड़ा करने के लिए, क्योंकि जब उनके यहाँ वर्किंग हैंड ज़्यादा होंगे तो उनके यहाँ वेजेस और सैलरीज क्या होंगी, ज़्यादा पहुँचेंगी। तो जब ज़्यादा पहुँचेंगी तो उनकी जो लिविंग है उसमें आसानी आएगी। तो कार्ल मार्क्स ये कहता है धीरे धीरे फिर ये सिचुएशन देखने को मिलेगी किसी भी एक पर्टिकुलर रीजन में जो लेबरर्स के टाइप की पॉपुलेशन है वो तो बढ़ने लगेगी, और जो कैपिटलिस्ट हैं उनका जो अपना प्रॉफिट अर्न करने का जो मैटर है वो बहुत ज़्यादा होता जाएगा। फिर एक समय आएगा कि वो अपनी इंडस्ट्रीज़ में टेक्नोलॉजीज़ को इंट्रोड्यूस करने लगेंगे, और जो यहाँ पर डेली वेजेस पे वर्कर्स वगैरह वर्क कर रहे हैं उनसे वो क्या करना शुरू कर देंगे, काम को देना बंद कर देंगे। अब जब वो काम को देना बंद कर देंगे तो होगा फिर ये कि यहाँ पर निगोशिएशंस स्टार्ट हो जाएंगे कि जो भी वर्कर यहाँ काम पहले कर रहा था 500 रुपीज़ में, वो ये कहेगा हमें आप 400 दे दो पर हमसे काम वापस मत लो या हमारा काम बंद मत करो। तो आप देखिए यहाँ पर जो ये प्राइस है इसमें डाउनफॉल आने लगेगा और धीरे-धीरे यहाँ पर अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ने लगेगा। तो ऐसे वो कहता है कि एक समय ऐसा आएगा कि उस सोसाइटी पे हमें ये देखने को मिलेगा कि जो पॉपुलेशन है लोअर क्लासेस की वो तो बढ़ जाएगी, पर हायर क्लासेस की जो पॉपुलेशन अगर कम भी है पर उनको प्रॉफिट बहुत ज़्यादा मिल रहा है। तो वो कहता है कि जो ये पूरी सोसाइटी है हमेशा वर्क ऐसे होने चाहिए कि प्रॉफिट सब में बराबर डिस्ट्रीब्यूट हो। तो जो ये सारे वर्क डिस्ट्रीब्यूट होंगे, इन वर्क को कहा गया है कि कैसे आप, अब कार्ल मार्क्स जो बताता है तो वो कार्ल मार्क्स इसी बात पे फोकस करेगा कि सोशलिज्म होना चाहिए सोसाइटी में, और यही जो कंसेप्ट है उसने कहा कि कैसे पॉपुलेशन किसी एक पर्टिकुलर रीजन में बढ़ जाती है। तो ये एक मैंने पूरा आपको उनका प्रिंसिपल बताया कि कैसे वो सोसाइटी में बात करता है, कैसे संसाधनों को यूटिलाइजेशन करना चाहिए, कैसे होता है, क्या उसका इफेक्ट पड़ता है। तो ये सारी हमने इंफॉर्मेशन यहाँ पे दी। अब जो रिच हैं वो तो अपना प्रॉफिट अटेन कर रहे हैं, कैपिटल है उनके पास, लेबर वो अपना स्किल बेच रहे हैं और अपनी लेबर बेच रहे हैं। अब धीरे धीरे इंडस्ट्रियलाइजेशन की बात आने लगी तो इंडस्ट्रीज़ आने लगी, तो इंडस्ट्रीज़ में मशीन्स आने लगी और वहाँ पर हमें ये देखने को मिलने लगा कि जो टेक्नोलॉजी है वो तो इन्वॉल्व होने लगी और जो वर्कर्स और लेबरर्स हैं उनको क्या होने लगा, धीरे धीरे बेरोज़गारी की तरफ जाने लगा। और इससे कि एक हमारी पॉपुलेशन का जो इंक्रीमेंट देखने को मिला, यही हमारा प्रिंसिपल है कार्ल मार्क्स का। अब ये तो मैंने आपको एक पूरा का पूरा रिलेशन दिया और पूरा प्रिंसिपल का डिस्क्रिप्शन दिया जो उन्होंने यहाँ बताया है। अब अगर हम बात करते हैं जो ह्यूमनिस्टिक अप्रोच है कार्ल मार्क्स की, तो वो एक इसलिए ह्यूमनिस्टिक अप्रोच मानी जाती है, सबसे इंपॉर्टेंट बात कि जो पॉपुलेशन है उसने एक बिहेवियरलिज्म मतलब व्यवहारिक तौर पे ये बताया है कि कैसे पॉपुलेशन बढ़ जाएगी किसी भी एक पर्टिकुलर रीजन में। फिर अगर हम देखें तो जो कार्ल मार्क्स है उसने जो रिसोर्सेज हैं किसी भी एक रीजन के, उसके ऊपर सोसाइटी की ओनरशिप की बात की है। अब जो कि पॉपुलेशन, अब जब एक रिसोर्सेज के ऊपर सोसाइटी का अधिकार होगा तो डेफिनेटली वहाँ पर सोशलिज्म प्रमोट होगा, जिससे कि जो पॉपुलेशन ग्रोथ है उसमें कमी देखने को मिलेगी। डेफिनेटली पॉवर्टी में भी कमी देखने को मिलेगी और एम्प्लॉयमेंट में भी हमें कहीं ना कहीं बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। तो ये जो हमारा एक सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर है, ये कार्ल मार्क्स की जो अप्रोच है उसको एक ह्यूमनिस्टिक नेचर प्रोवाइड करता है। तो ये हमारा एक पूरा प्रिंसिपल था जो हमें कार्ल मार्क्स के बारे में यहाँ पर हमने डिस्कस किया। तो अपने इस क्वेश्चन में हम पहले अपने पूरा एक प्रिंसिपल दे सकते हैं, वहाँ से किस पॉइंट ऑफ व्यू से वो ह्यूमनिस्टिक है वो हम बता सकते हैं। तो यहाँ तक हमारा ये था क्वेश्चन नंबर 16। तो कैसा लगा हमारा आज का वीडियो, कमेंट बॉक्स में आप हमें ज़रूर बताएं, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। Thanks a lot for watching.